Hello and welcome to competition community. हम लोग आज बात करने वाले हैं मौलिक अधिकार यानी फंडामेंटल राइट के बारे में। आप देखिएगा पॉलिटिकल साइंस का एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, और आपके संविधान का बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है फंडामेंटल राइट। भाग तीन के अंतर्गत फंडामेंटल राइट को हम लोग पढ़ते हैं, पार्ट थ्री के अंतर्गत। देखिएगा यहाँ पे एग्जाम के क्वेश्चन बहुत सारे आते हैं फंडामेंटल राइट्स के ऊपर में, बहुत सारे एग्जाम के क्वेश्चन आते हैं। तो हम लोग क्या करेंगे कि आज एक ही वीडियो में कोशिश करेंगे कि फंडामेंटल राइट को समाप्त कर दे। वीडियो थोड़ा सा बड़ा होगा लेकिन आप एक बार ध्यान में रखेंगे इसको, क्योंकि एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। और अगर आप भारत के नागरिक हैं, अगर का कोई मतलब नहीं है, आप हैं भारत के नागरिक, तो भारत के नागरिक होने के नाते भारत के नागरिकों को संविधान ने क्या अधिकार दिया है ये जानना भी बहुत जरूरी है। तो फंडामेंटल राइट हम इसलिए भी ना पढ़े कि हमें पढ़ना है एग्जामिनेशन के लिए, हम इसलिए भी पढ़े कि हम एक नागरिक के रूप में क्या अधिकार हमारे संविधान ने हमें दिया है एक नागरिक के रूप में। बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर ने संविधान को बड़े ही तरीके से, बड़े प्यार से बनाया है और बहुत सारे राइट्स लोगों को दिए हैं। और हम देखते हैं कि वो कौन-कौन से राइट्स हैं। उससे पहले हम लोग कुछ-कुछ बातें कर ले आपको संविधान के बारे में। देखिए सबसे पहले पॉइंट तो यहाँ पर आपको जो दिखाई दे रहा है पार्ट थ्री में मौलिक अधिकार में कि ये लिया कहाँ से गया है, यानी टेकन फ्रॉम। एग्जाम में क्वेश्चन यहाँ से आते हैं, पार्ट थ्री है, ध्यान रखिएगा, पार्ट थ्री अपने आप में एग्जाम में क्वेश्चन बन जाता है। तो लिया कहाँ से गया है, तो यहाँ पे आप देखिए ये लिया गया है यूएसए से, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका से यहाँ पे लिखा हुआ है, टेकन फ्रॉम यूएसए। चलिए ठीक है, एक इससे पहले हम लोग जब बात कर रहे थे तो हमने देखा क्या था कि आर्टिकल 11 तक, हालांकि मैं आपको पहले ही बताया हूं, आज भी बता रहा हूं कि मैं आर्टिकल से चीजों को नहीं पढ़ाता हूं, मैं टॉपिक से पढ़ाता हूं, क्योंकि तीन सौ पंचानवे आर्टिकल को याद रखना बहुत मुश्किल है। और आपके संविधान में जानते हैं कि तीन सौ पंचानवे आर्टिकल है। कितने आर्टिकल है टोटल? टोटल आर्टिकल है 395। आपके संविधान में टोटल अनुच्छेद तीन सौ पंचानवे है, टोटल अनुच्छेद। तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद को याद रखना थोड़ा सा मुश्किल काम है, तो इसलिए मैं हमेशा कोशिश करता हूं कि टॉपिक से पढ़ाऊं और टॉपिक के अंदर जो आर्टिकल आए ना उसको एक्सप्लेन करता हुआ चलूं, ठीक है। तो फंडामेंटल राइट के हम आर्टिकल्स को एक्सप्लेन करेंगे क्योंकि ये टॉपिक भी है और इसका आर्टिकल भी एग्जाम के अनुसार बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, नागरिक होने के नाते बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग क्या बात कर रहे थे कि कहां से लिया गया है, तो यूएसए से लिया गया है। और इसका आर्टिकल क्या है, तो यहाँ पे आर्टिकल देखिए इसका क्या है, 12 से 35, यानी कि इसका आर्टिकल 12 से 35 है। और एग्जाम में क्वेश्चन आर्टिकल से पूछ लेते हैं, तो आप प्लीज इसको ध्यान में रखेंगे कि एग्जाम में क्वेश्चन आर्टिकल से पूछे जाते हैं कि फंडामेंटल राइट का आर्टिकल क्या है, 12 से 35।
नॉर्मली जब हम पढ़ते हैं ना तो फंडामेंटल राइट को कुछ इस तरीके से पढ़ते हैं। मैं थोड़ा सा बताता हूं और बताता हूं कि कैसे रेलिवेंट है ये क्वेश्चन, क्यों गलती कर जाते हैं लोग। होता क्या है कि जब हम फंडामेंटल राइट पढ़ते हैं तो हम पढ़ते हैं कि छह फंडामेंटल राइट है, six, there are six fundamental right, और ये सही है। और जब वो उसको छह को गिनती करते हैं ना तो उसके आर्टिकल चौदह से शुरू करते हैं, फोर्टीन से शुरू करते हैं उसका आर्टिकल, ठीक है, चौदह से अट्ठारह ऐसे करके, यानी कि समता का अधिकार, अब फिर स्वतंत्रता। तो ये जो गिनती है चौदह से, ये लोगों के मन में बैठ गया कि चौदह से है, और एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है, बड़ा आसान क्वेश्चन है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लेता है कि फंडामेंटल राइट का आर्टिकल कहां से कहां तक है। चौदह से ऑप्शन रहेगा, यानी कि यहाँ बारह से पैंतीस है ना, दूसरा ऑप्शन क्या बना देगा, चौदह से लेकर के बत्तीस। अब पॉइंट यहां पर यह है कि आप जो छह आर्टिकल पढ़ते हैं, छह सॉरी छह राइट पढ़ते हैं, वो चौदह से बत्तीस के बीच में समाहित हो जाता है, और यहां पे आप गलती कर जाते हैं। तो इस गलती को आप ना करें प्लीज, और आप ठीक क्या करेंगे, बारह से पैंतीस फंडामेंटल राइट का आर्टिकल है। चलिए एक एग्जाम के क्वेश्चन के हिसाब से मैंने बता दिया कि किस तरीके से आपको कंफ्यूज करेगा चौदह से बत्तीस दे करके, और आगे हम दिखाएंगे भी कि कैसे चौदह से बत्तीस है। चलिए आगे, अगला पॉइंट यह है कि जो फंडामेंटल राइट है उसे भारत का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। यहाँ पे देखिए, यहाँ लिखा हुआ है मैग्ना कार्टा, हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखे हुए हैं। हिंदी इंग्लिश वाले बच्चे बिल्कुल परेशान नहीं होंगे, और मैं बोल हिंदी में रहा हूँ, और इंग्लिश वाले बच्चे इसलिए परेशान नहीं रहे हो, होंगे क्योंकि लिखा हुआ है और टर्म का प्रयोग मैं करते रहता हूँ। चलिए, तो भारत का मैग्ना कार्टा कहता है, इसका मतलब जानते हैं क्या होता है? इसका मतलब मैं आपको समझाता हूं। दरअसल काफी साल पहले, हालांकि मैंने वो ईयर लिखा हुआ है, किंग जॉन थे इंग्लैंड के राजा। देखो यहाँ पे मैंने लिखा हुआ है बारह सौ पंद्रह। तो किंग जॉन थे इंग्लैंड के राजा, और किंग जॉन के खिलाफ में विद्रोह हुआ था। किंग जॉन के खिलाफ में क्या हुआ था? एक विद्रोह हुआ था। मांग किया जा रहा था किस चीज को लेकर के? फंडामेंटल राइट, यानी कि राइट्स को लेकर के मांग किया जा रहा था इंग्लैंड में जो सामंत थे या जमींदार थे या उनके मातहत लोग कर, काम करने वाले थे, वो अपने राइट्स के लेकर के आंदोलन कर रहे थे। कहाँ? इंग्लैंड में। तो इंग्लैंड के राजा ने जिस कागजात पे, ध्यान से सुनना इस बात को बड़े गौर से, इंग्लैंड के राजा ने जिस कागजात पे, जिस डॉक्यूमेंट पे राइट दिए थे सामंतों को, जमींदारों को और अन्य लोगों को, उस डॉक्यूमेंट का नाम था मैग्ना कार्टा। उस डॉक्यूमेंट का क्या नाम था? मैग्ना कार्टा। और उसके बाद पूरे दुनिया में जहां कहीं भी इस तरीके के अधिकार दिए गए, जहां पे कुछ स्वतंत्रता की बात हो, जहां पे कुछ समानता की बात हो, जहां पे कुछ अपनी बात कहने के लिए आपको कुछ अधिकार दिए जाए, तो उसको मैग्ना कार्टा से कंपैरिजन करके हम कह देते हैं मैग्ना कार्टा। तो भारत के इस जो संविधान का पार्ट थ्री है, इसको मैग्ना कार्टा कहा जाता है, जैसा कि हमने यहां पे लिखा। ठीक उसी तरीके से मैग्ना कार्टा से एक और क्वेश्चन आता है कि किसे शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। भारत में मैग्ना कार्टा ऑफ एजुकेशन किसको? तो वुड्स डिस्पैच को। ये हिस्ट्री का क्वेश्चन है, बड़ा इंपॉर्टेंट है। वुड्स डिस्पैच को कहा जाता है मैग्ना कार्टा ऑफ एजुकेशन, ये बात आप ध्यान में रखेंगे। तो यहाँ पे चीजों को समझने की कोशिश कीजिएगा। इसे भारत का क्या कहा जाता है? मैग्ना कार्टा कहा जाता है। और मैग्ना कार्टा क्या है मैंने बता दिया, ओरिजिनली एक रिटन डॉक्यूमेंट है जो कि किंग जॉन ने अपने आ, आ, काम करने वाले लोगों को कुछ अधिकार, कुछ स्वतंत्रताएं दी थी। आगे बात करते हैं, यूएसए से लिया गया है, ये बात हम लोगों ने कर लिया है। अब हम एक बात बताएं, ये तो हम यूएसए से ले लिए, इंग्लैंड का मैग्ना कार्टा को जोड़ लिए, मतलब अलग अलग टर्म में हम पहले फंडामेंटल राइट को जोड़ने की कोशिश कर रहे हैं और फिर फंडामेंटल राइट तक पहुंचने की कोशिश करेंगे। मेरी बात बड़े ध्यान से देखिएगा, अगर आपको वीडियो थोड़ा सा लंबा लगे तो आप क्या है इसको पार्ट में देख लेंगे, लेकिन देखेंगे जरूर, बहुत इंपॉर्टेंट है, बड़ा ध्यान से देखिएगा। अब पॉइंट यहां पर यह है कि भारत में फंडामेंटल राइट को लेकर के कब कब कैसे कैसे काम किया गया, तो छोटा छोटा बात हम आपको थोड़ा सा यहां पे लिख भी दिए हैं और आपसे बात कर लेते हैं। सबसे पहले नेहरू रिपोर्ट 1928 में जब नेहरू रिपोर्ट बनाया गया था, 1928 के नेहरू रिपोर्ट की बात हम कहते हैं। 1928 में जब नेहरू रिपोर्ट बनाया गया था तो उस समय फंडामेंटल राइट को उसमें इंक्लूड किया जाता है, यानी फंडामेंटल राइट के मौलिक अधिकार के कुछ बातों को उसमें इंक्लूड किया जाता किया गया था पहली बार। तो ये एग्जाम का क्वेश्चन बन जाता है। अब पॉइंट यहां पर यह है कि एग्जाम का क्वेश्चन बनता है हिस्ट्री में और हम पढ़ा रहे हैं आपको पॉलिटी में, तो जब इतिहास आएगा तो इतिहास में भी पढ़ाएंगे, लेकिन यहां पे पॉलिटिकल साइंस में आप जान लीजिए कि नेहरू रिपोर्ट 1928 में पहली बार फंडामेंटल राइट की बात किया गया था। और ये नेहरू रिपोर्ट जवाहरलाल नेहरू नहीं थे बल्कि मोतीलाल नेहरू थे, एम एल एन थे, जे एल एन नहीं थे। बड़े नेहरू इसको बोले जाते हैं। हमारे टीचर जब हमको पढ़ाते थे, हमारे सर, रिस्पेक्टेड सर, तो हमको बड़े नेहरू और छोटे नेहरू करके पढ़ाते थे। तो बड़े नेहरू मतलब मोतीलाल नेहरू और छोटे नेहरू मतलब जवाहरलाल नेहरू, यानी बड़े नेहरू के बेटे थे ना जवाहरलाल नेहरू। तो वही इसी तरीके से नेहरू रिपोर्ट को मोतीलाल नेहरू ने बनाया था और ये हिस्ट्री में कई बार पूछा हुआ है, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं यहाँ पे वीवीआई डाल देता हूं और इसको आप अपने कॉपी में लिख के वीवीआई करोगे करोगे किसी हाल में, क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ है एग्जाम में, अलग अलग एग्जामिनेशन में पूछा हुआ है। एक बात ध्यान रखिएगा, जब हम आपको पढ़ा रहे हैं फंडामेंटल राइट, जब हम आपको पढ़ा रहे हैं कोई भी टॉपिक या पहले जो भी टॉपिक पढ़ाया है, मेरी बात को बड़े गौर से सुनना और ये बड़े इंपॉर्टेंट है कि जब हमने आप कोई भी टॉपिक आपको पहले पढ़ाया है, अभी जो भी टॉपिक मैं पढ़ा रहा हूं, आगे जो भी टॉपिक पढ़ाऊंगा, ये भारत के किसी भी एग्जामिनेशन के लिए रेलिवेंट है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। चाहे आप SSC के एग्जामिनेशन की बात कर रहे हैं, SSC में सीजीएल हो, SSC CHSL हो, कोई एग्जामिनेशन हो, रेलवे की एग्जामिनेशन की बात करो, स्टेट लेवल कोई भी एग्जामिनेशन की बात कर रहे हैं आप, चाहे वो स्टेट लेवल पीएससी के एग्जामिनेशन हो या स्टेट लेवल के कोई दूसरे एग्जामिनेशन हो, हर एग्जामिनेशन के लिए रेलिवेंट है।
Previous year question paper solve करो ना और फिर हमसे बात करो। प्रीवियस ईयर सॉल्व अगर नहीं होगा तो कहो कि सर फंडामेंटल राइट से क्वेश्चन सॉल्व किए और नहीं हुआ। अगर नहीं हुआ तो हम यहाँ खड़े हैं कमेंट का जवाब देने के लिए पूरी रिस्पॉन्सिबिलिटी से, चाहे कोई भी एग्जाम हो, फंडामेंटल राइट से क्वेश्चन आएगा वो सॉल्व होगा, ठीक है, चाहे कोई एग्जाम हो, कोई एग्जाम हो, बड़े जिम्मेवारी से बात कर रहा हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो नेहरू रिपोर्ट की बात करें, एम एल नेहरू बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्होंने नेहरू, नेहरू रिपोर्ट बनाया था और इसमें पहली बार फंडामेंटल राइट की बात की गई थी। फर्स्ट टाइम लिख देता हूं मैं, फर्स्ट टाइम फंडामेंटल राइट की बात की गई थी नेहरू रिपोर्ट में पहली बार। अच्छा एक बात और समझिएगा कि ये जो फर्स्ट टाइम नेहरू रिपोर्ट जो मैंने आपको कहा, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया है कई बारी, ये भी क्वेश्चन एग्जाम में आया है कि पहली बार नेहरू रिपोर्ट की बात कहाँ की गई थी, तो पहली बार नेहरू रिपोर्ट की बात की गई थी जवाहरलाल नेहरू के, सॉरी पहली बार फंडामेंटल राइट की बात कहाँ की गई थी, तो जब मोतीलाल नेहरू के नेहरू रिपोर्ट में हो गया। अगला कराची सेशन 1931 का कराची अधिवेशन, ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है, जो इंपॉर्टेंट है वही बात मैंने लिखा है, ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार पूछा है, ठीक है, दोनों ही। अब सबसे पहले तो इस अधिवेशन के अध्यक्ष कौन थे, हिस्ट्री में चलाया हूं, पॉलिटी पर आ रहा हूं, ध्यान रखिएगा किस तरीके से हम कोरिलेट करते हैं। मैंने कहा सारे एग्जामिनेशन के क्वेश्चन यहां से सॉल्व होंगे। कराची अधिवेशन के जो चेयरपर्सन थे वो सरदार पटेल थे, सरदार वल्लभ भाई पटेल। मैं यहां पे लिख देता हूं सरदार, ठीक है, पटेल। सरदार पटेल इसके क्या थे, चेयरपर्सन थे कराची अधिवेशन के। और इसी कराची अधिवेशन में फंडामेंटल राइट की भी बात की गई थी, इसी कराची अधिवेशन में फिर से फंडामेंटल राइट की। और ये दोनों क्वेश्चन मैं एग्जाम में सॉल्व करके आया हूं, ये दोनों ही, कि सबसे पहले बार फंडामेंटल राइट की बात कहाँ की गई थी, तो नेहरू रिपोर्ट में की गई थी हिस्ट्री के हिसाब से। कौन इनमें से किस सेशन में, अब क्वेश्चन बदल गया, इनमें से किस सेशन में फंडामेंटल राइट की बात की गई है, तो कराची सेशन में फंडामेंटल राइट की बात की गई है। मेरी बातों को बड़े गौर से, बड़े ध्यान से समझना प्लीज, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। अब हम लोग यहां तक की बात हम लोगों ने कर लिया है। अब यहां तक की बात कर लिया तो मैं इसे एक अंडरलाइन तरीके से खींच देता हूं, यहां तक की बात हमने कर लिया। अब हमें करना है ये बातें, ये है क्या उसको समझिए। ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है, जो ये है ना, ये पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट है। क्या कॉन्सेप्ट है वो समझिए। फंडामेंटल राइट ज्यूडिशियल है, ज्यूडिशियल यानी कि ये न्यायिक है। यहाँ पे लिखा मैंने न्यायिक है, यहाँ पे लिखा मैंने ज्यूडिशियल है। फंडामेंटल राइट क्या है, ज्यूडिशियल है। ज्यूडिशियल होने का मतलब क्या होता है, क्या होता है ज्यूडिशियल होने का मतलब, तो इसका मतलब होता है कि अगर फंडामेंटल राइट का उल्लंघन होता है कभी भी, मेरी बात को बड़े गौर से समझना, और फंडामेंटल राइट आपको जो मिला है और उसका क्या ताकत है ये बात आपको समझ में आ जाएगा। अगर कभी भी फंडामेंटल राइट का उल्लंघन होता है तो आप सीधे सीधे सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जा सकते हैं, सीधे सीधे सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट जा सकते हैं। सुप्रीम कोर्ट आर्टिकल 32 के अंतर्गत और हाई कोर्ट आर्टिकल 226 के अंतर्गत। और ये बात अभी हम आपको पढ़ाएंगे आज, लेकिन पहले हम चीजों को थोड़ा सा संभाल ले। तो फंडामेंटल राइट क्या है, ज्यूडिशियल है, यानी कि ज्यूडिशियल है, न्याय योग्य है। अगर फंडामेंटल राइट का उल्लंघन होता है तो वहां पे आप न्याय के लिए जा सकते हैं सुप्रीम कोर्ट या high court. Against the state है, राज्य के खिलाफ है। यहाँ पे एक शब्द आया है स्टेट, जरा स्टेट को समझते हैं ये क्या होता है। तो जब आप पॉलिटिकल साइंस पढ़ते हैं ना बेटा, पॉलिटिकल साइंस, तो स्टेट का मतलब एक ऐसा क्षेत्र होता है जिसमें नागरिक रहते हैं, एक ऐसा क्षेत्र होता है जहां पे शासन चलाया जाता है, एक ऐसा क्षेत्र होता है जिसमें शासन व्यवस्था कानून के हिसाब से हो, तब वो स्टेट कहलाता है। यानी कि एक स्टेट होने के लिए बाउंड्री होना चाहिए, उसमें लोग होना चाहिए और उसमें शासन व्यवस्था होना चाहिए जिसमें राजा और उसका कानून होना चाहिए, तभी वो स्टेट होगा। और ये क्वेश्चन एग्जाम में बना है, हालांकि ये हायर लेवल के एग्जामिनेशन में बना है। उसमें क्या बना है कि एक स्टेट होने के लिए क्या होना चाहिए, एक बाउंड्री होना चाहिए, वहां पे जनता होना चाहिए, एक कानून होना चाहिए और शासन होना चाहिए, यानी कि सरकार होना चाहिए, तभी वो स्टेट कहलाएगा। पॉलिटिकल साइंस के हिसाब से हमारे आम बोलचाल के भाषा में स्टेट का मतलब राज्य होता है। छत्तीसगढ़, एमपी, बिहार, यूपी, यही होता है हमारे आम बोलचाल के भाषा में। लेकिन पॉलिटिकल साइंस आपके संविधान के भाषा में स्टेट का मतलब क्या होता है? स्टेट का मतलब होता है एक क्षेत्र जहां पे शासन चल रहा हो, किस पे? वहां पे रहने वाले नागरिकों के ऊपर में। चलिए, तो ये क्या कहता है, अगेंस्ट द स्टेट है, यानी कि राज्य के विरोध में है। यहाँ पे राज्य का मतलब क्या है? यहाँ राज्य का मतलब होता है सरकार, शासन। यहाँ पे लिख देता हूं मैं सरकार, सरकार यानी कि शासन के विरोध में है, सरकार के विरोध में है। इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा। अब कहिए कैसे सरकार के विरोध में है? तो देखो, सरकार के विरोध में ऐसे है कि अगर कोई भी चीज हम करते हैं, अगर वो हमारा फंडामेंटल राइट है और सरकार अगर रोक लगाती है तो सरकार के खिलाफ में बात हो गई, हम लोग आंदोलन कर सकते हैं और सुप्रीम कोर्ट वहां पे हमारा साथ देगा, हाई कोर्ट हमारा साथ देगा। कैसे? एग्जाम्पल समझिए। मान के चलो मैं यहाँ पढ़ा रहा हूँ और सरकार कहे कि भारत में जितने भी टीचर हैं सबको बंद कर दो पढ़ाना, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता यहाँ समाप्त हो जाती है और सब रोड पे निकल जाएगा, सुप्रीम कोर्ट टीचर के साथ होंगे, मैं जानता हूँ होंगे। दूसरा, अब दूसरा उदाहरण जो कि ज्वलंत है और, और हमेशा आप सुनते रहते हैं, कभी भी कोई भी फिल्म बनता है या कभी कोई भी थिएटर होती है, कोई कविता लिखा जाता है या कभी कोई अखबार में आर्टिकल होता है, उसके ऊपर केस हो जाता है, कभी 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 उसके ऊपर बैन लग जाता है, कभी कभी उसके ऊपर में उसको सेंसर कर दिया जाता है, तो इसके खिलाफ आवाज़ उठती है, जरूर उठती है। तो अगर इसके खिलाफ आवाज उठ रही है, इसका मतलब है कि सेंसर लगाने वाले के खिलाफ आवाज उठ रही है। तो सेंसर लगाने वाला कौन है? तो स्टेट है। तो स्टेट के खिलाफ आवाज उठ रही है तो अगेंस्ट द स्टेट है। मेरी बात समझ में आ गया? खैर चलिए, it protected the right of citizen, ये नागरिकों के अधिकार को प्रोटेक्ट करता है। नागरिकों के अधिकार का क्या बोलते हैं? प्रोटेक्ट करता है। ये बात मैं हमेशा से बताते आ रहा हूं कि फंडामेंटल राइट जो है ना, आपके राइट्स को न केवल राइट देती है बल्कि वो प्रोटेक्ट भी करती है। यानी आप बात करें, आप घूमें, आप पढ़े, आप पढ़ाएं, आप अखबार में आर्टिकल लिखे, आप गजल गनी गजल लिखे, कविता लिखे, आप आप फिल्म लिखे, आर्टिकल लिखे, आप यूनिवर्सिटीज़ खोले, आप मतलब जो भी चीज़ करे जो कि आपके अधिकार के अंतर्गत है, तो उसका प्रोटेक्शन एकदम करेगा, उसका प्रोटेक्शन भी ये फंडामेंटल राइट करता है। चलिए ठीक है, तो ये फंडामेंटल राइट के बारे में कुछ बेसिक बातें हो गई जिसके बारे में हमने इतने सारे बात इस तब से कर रहे थे। और इस बेसिक बात में हमने मैग्ना कार्टा वगैरह, आर्टिकल वगैरह सबके बारे में बात आपको समझाया है। अब हम देखते हैं फंडामेंटल राइट में आगे पॉइंट्स को। देखिए आगे जब पॉइंट देखते हैं तो हम उसमें क्या देखेंगे कि फंडामेंटल राइट कितने प्रकार के होते हैं। तो देखिए यहाँ पे there are six type of fundamental right. जैसा कि मैंने आपको पहले कहा था कि छह प्रकार के फंडामेंटल राइट होते हैं। छह कौन कौन से हैं? देखिए, राइट टू इक्वालिटी, समता का अधिकार, जिसको हम समानता का अधिकार, 14 से 18। मैंने आपको ऑप्शन बना के बताया था ना कि देखो 14 से 32 दे देगा, लेकिन आप यहाँ गलती नहीं करेंगे। ये बुला रहा है कि तुम गलती करो, लेकिन आप कहेंगे नहीं हम गलती नहीं करेंगे, तुम हमको गलती बता रहे हो, क्योंकि आर्टिकल कितना है, 12 से लेकर के शुरू है, क्योंकि यहाँ पे 14 है, ध्यान में आप रखेंगे। और वहां पे मैंने क्या होता है 12 13, तो 12 13 कोई पढ़ाएंगे, लेकिन there are six fundamental right. The very first one is right to equality, समता का अधिकार, पहला राइट है, यानी 14 से 18। The second one is right to freedom, यानी स्वतंत्रता का अधिकार। स्वतंत्रता का अधिकार अनुच्छेद 19 से 22 है, हिंदी इंग्लिश वाले बच्चे दोनों में लिखा हुआ है, अनुच्छेद 19 से 22 है। The third one is right against exploitation, यानी कि क्या बोलते हैं उसको, शोषण के विरुद्ध अधिकार, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, अनुच्छेद 23 24 है। उसके बाद चौथा है right to freedom of religion, यानी धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार, ये 25 से 28 है। उसके बाद है पांचवा कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट, सांस्कृतिक और शिक्षा का अधिकार, अनुच्छेद 29 से 30 है। और द छठा and very famous right to constitutional remedies, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, आर्टिकल 32। अब आप बोलेंगे सर इसमें स्पेशल बात क्या हो गया, आप तो बस देखे हुए पढ़ के सुना दिए, और देखे हुए पढ़ के सुनाना हमको नागवार गुजरता नहीं है, क्योंकि हम ऐसा है नहीं टीचर, तो हम आपको समझाएंगे ये है क्या, और समझाना शुरू करते हैं। देखो सबसे पहले एग्जाम का क्वेश्चन बनेंगे कि फंडामेंटल राइट कितने हैं। सबसे पहले फंडामेंटल राइट कितने हैं, तो 6 है। सबसे पहला क्वेश्चन ये पूछेंगे। दूसरा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछेगा कि ओरिजिनली कितने फंडामेंटल राइट थे, ओरिजिनली कितने फंडामेंटल राइट थे। यहां पे लिख देता हूं ओरिजिनली, ओरिजिनली बेटा ध्यान में रखना, ओरिजिनली, तो ओरिजिनली 7 फंडामेंटल राइट थे। कितने थे? 7। देखो कैसा बात किया मैंने, ओरिजिनली यानी मूल रूप से, मूलतः कितने फंडामेंटल राइट थे? सात। अभी कितने फंडामेंटल राइट? छह। आपसे क्वेश्चन पूछेगा कितने फंडामेंटल राइट? छह। मूल रूप से कितने? सात। मूल रूप से सात फंडामेंटल राइट थे। तो सातवां कहां गया वो मैं आपको बता रहा हूं, फिर हमें इसके बारे में बात करेंगे। सातवां के बारे में बात कर लेते हैं। सातवां फंडामेंटल राइट क्या था आपका? सातवां था सेवेंथ, मैं यहां पे लिख देता हूं सेवेंथ, राइट टू प्रॉपर्टी, संपत्ति का अधिकार, संपत्ति का अधिकार, right to R I G H T, right to property, ठीक है, राइट टू प्रॉपर्टी, संपत्ति का अधिकार, ये था सातवां, ये सातवां था, ध्यान में आप रखिएगा, सातवां हो गया संपत्ति का अधिकार। तो इसे क्या किया गया? इसे हटा दिया गया, यानी कि अच्छा इसका आर्टिकल क्या था, तो ध्यान रखिए उनतीस तीस से सीधे बत्तीस आ गया ना, ध्यान देखो उनतीस तीस से सीधे बत्तीस आ गया ना, बड़े गौर से देखना, तो इकतीस थर्टी वन इसका आर्टिकल था, थर्टी वन इसका क्या था? आर्टिकल था। तो इसको क्या कर दिया गया? रिमूव कर दिया गया, रिमूव, रिमूव कर दिया गया। कब रिमूव किया? कब रिमूव किया गया? तो बाय 44 कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट 1978 के द्वारा इसे क्या कर दिया गया? समाप्त कर दिया गया। तो यहां पर देख ली-, यहां पे राइट टू प्रॉपर्टी को आप क्या लिख लीजिएगा, इसको लिखेंगे रिमूव, रिमूव्ड बाय 44 अमेंडमेंट, यहां पे अमेंडमेंट लिख दिया मैंने, ठीक है, अमेंडमेंट समझ जाएंगे आप। 44 अमेंडमेंट एक्ट 1978, चौवालीस, हिंदी वाले बच्चे ध्यान से समझ लेना, चौवालीसवें हिंदी वाले बच्चों का कमेंट आता सर हिंदी में लिखे, सर हिंदी में बोले, अरे हिंदी में तो बोल रहा हूँ, अगर इंग्लिश में लिखा है तो हिंदी में उसको मैं बता रहा हूँ, तो आप लोग प्लीज़, आप लोग थोड़ा सा अंडरस्टैंड कीजिए, और मैं आपको हिंदी इंग्लिश में कोई दिक्कत नहीं होने वाला है, क्यों परेशान हो जाते हैं आप। चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के द्वारा, चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1978 के द्वारा इसे क्या कर दिया गया? रिमूव कर दिया गया, हटा दिया गया। किसको हटा दिया गया? राइट टू प्रॉपर्टी को, यानी कि संपत्ति के अधिकार को, जो कि हमारा एक राइट था। हालांकि ये सातवां था और ये बीच में था, लेकिन चूंकि सातवां राइट कह सकते हैं, राइट टू प्रॉपर्टी 31 आर्टिकल था उसका, उसको रिमूव कर दिया गया। ठीक है, चलिए, तो अब राइट टू प्रॉपर्टी क्या है, मतलब अब क्या है, तो अब ये एक लीगल राइट है, और ये एग्जाम का क्वेश्चन है। Right to property is a legal right, अभी अब लीगल राइट है, लीगल राइट कानूनी अधिकार है अंडर आर्टिकल 300 ए, यानी 300 ए के तहत अब ये क्या है, अब एक ये लीगल राइट है। कौन सा राइट? राइट टू प्रॉपर्टी। तो एग्जाम का क्वेश्चन जो भी यहां से बने उसको सॉल्व कर लीजिएगा, ध्यान रखिएगा, बने नहीं बना है, क्या क्या बना है वो भी बता दूं। राइट टू प्रॉपर्टी को किस अमेंडमेंट से हटाया गया? चौवालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम से हटाया गया। कब हुआ था? 1978 में हुआ था। अब ये क्या है, अब ये आ, क्या बोलते हैं, लीगल राइट है, यानी कि कानूनी अधिकार है, ठीक है। किस आर्टिकल के अंतर्गत? 300 ए के अंतर्गत अब ये लीगल राइट है, हो गया। चलिए, तो मूल रूप से छह था, मूल रूप से सात था, अभी कितने फंडामेंटल राइट है? छह। कौन कौन से है? तो देखो, equality, freedom, exploitation, religion, education और रेमेडीज। इतना ही बात आपको ध्यान में रखना पड़ेगा। E F E R E R, E F E R E R, कैसे करके क्या करके आप शॉर्ट फॉर्म बना करके जैसे भी हो आप याद कर सकते हैं। राइट टू इक्वालिटी, समता का अधिकार, समता के बाद स्वतंत्रता, स स ई एफ इक्वालिटी फ्रीडम, उसके बाद exploitation, E F E exploitation यानी शोषण के विरुद्ध अधिकार, इक्वालिटी फ्रीडम एक्सप्लॉयटेशन, उसके बाद रिलीजन, स्वतंत्रता है आप अपने धर्म को मानने का, और रिलीजन, हम हालांकि एक एक आर्टिकल बताएंगे आपको, ध्यान नहीं, परेशान नहीं होंगे, बस मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ छह आर्टिकल। रिलीजन, उसके बाद एजुकेशनल यानी कि आपके शैक्षणिक अधिकार, कल्चरल एंड एजुकेशनल, सांस्कृतिक और शैक्षणिक अधिकार, और रेमेडीज, रेमेडीज का मतलब होता है उपचार, यानी कि अगर आपके फंडामेंटल राइट का उल्लंघन होता है तो फिर उसके ऊपर में क्या किया जाए। आर्टिकल 32 बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम के क्वेश्चन में बहुत ज्यादा आते हैं और इसको हम पढ़ाएंगे, लेकिन सबसे लास्ट में आता है तो हम सबसे लास्ट में पढ़ाएंगे। चलिए ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम। अब जब आगे बढ़ते हैं तो यहाँ पे हम क्या देखते हैं, कुछ कुछ बातें जो मैंने आपको बताया है वो लिखा हुआ है, तो यहाँ पे हम समय नहीं गवाएंगे। Originally there were share fundamental right, Hindi English दोनों में लिखा हुआ है, ठीक है। मूल रूप से सात मौलिक अधिकार थे। By the 44 amendment act 1978 right to property article 31 has been removed. यही बात मैंने बताया कि राइट टू प्रॉपर्टी को क्या कर दिया गया है, समाप्त कर दिया गया है। Now it is legal right, अब ये क्या है, लीगल राइट है। हिंदी वाले बच्चे ध्यान में रखिएगा, अब ये कानूनी अधिकार है under article 300 A and part क्या है, पार्ट में उस समय नहीं बताया था, यहाँ पे देखो पार्ट, पार्ट भाग 12 के अंतर्गत, ठीक है। चलिए अब यहाँ पे ध्यान में रखेंगे कि ये चीजें मैंने आपको पहले डिस्कस कर दिया है इससे पहले वाले वीडियो में। अब चूंकि हम फंडामेंटल राइट के आर्टिकल में चले चलते हैं, आर्टिकल से एक एक करके बात करते हैं, तो हमने बताया कि 6 आर्टिकल है और 14 से लेकर 14 यानी 14 से लेकर के 32 तक, 32 तक हम लोगों ने बताया कि किस तरीके से समता का अधिकार, स्वतंत्रता का अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, है ना, कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट, इसकी बात की है, सॉरी रिलीजन का अधिकार, कल्चरल एजुकेशनल राइट और राइट टू प्रॉपर्टी, इसके बारे में बात हम लोगों ने कर लिया। अब ये 6 था, यहाँ पे ध्यान रखिएगा, अब 6 है, अब लेकिन 14 से है। अब यहाँ पे हम 12 और 13 को एक बार देखते हैं। आर्टिकल 12 ये क्या कहता है, ये देखिए, तो आर्टिकल 12 कहता है डिफिनीशन ऑफ स्टेट, यानी कि राज्य का परिभाषा। हिंदी में लिखा हुआ है प्लीज, राज्य की परिभाषा, राज्य क्या होता है।
राज्य की परिभाषा। तो जो मैंने पहले आपको बताया कि राज्य होने के लिए क्या चाहिए, तो राज्य होने के लिए एक बाउंड्री चाहिए, उसमें सिटीजन चाहिए, कानून चाहिए और सरकार चाहिए, ये राज्य हो जाता है। लेकिन राज्य का परिभाषा क्या है? तो all the authority, all the authority is state, चाहे वो अथॉरिटी प्राइवेट हो चाहे वो अथॉरिटी पब्लिक हो, ध्यान रखिएगा, all the authority, all the authority, ठीक है, जितने भी कानून बनाने वाले हैं, जितने भी कानून बनाने वाले हैं वो सब क्या है, राज्य है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पे लोकसभा कम्स अंडर है ना, तो उसको स्टेट कह देंगे, राज्यसभा स्टेट कह देंगे, विधानसभा स्टेट कह देंगे, विधान परिषद स्टेट कह देंगे, रेलवे स्टेट कह देंगे, सेल स्टेट कह देंगे, भेल स्टेट कह देंगे। मेरी बात आपको अच्छे तरीके से लगता है समझ में आ गया होगा। पंचायती राज स्टेट कह देंगे, म्युनिसिपैलिटी स्टेट कह देंगे। तो all the authority who makes law is called state, या सीधे कहे ऑल द अथॉरिटी. अथॉरिटी अपने आप में बहुत बड़ा शब्द है। अथॉरिटी का मतलब ही होता है कि एक ऐसा व्यक्ति जो कानून बनाता है व्यवस्था को चलाने के लिए, वो अथॉरिटी है। जो व्यवस्था को चलाने की देखरेख करता है, जिसके ऊपर जिम्मेवारी है पूरी व्यवस्था को, वो अथॉरिटी है। तो जब अथॉरिटी अपने आप में बड़ी शब्द है तो कानून ऑटोमेटिक इसके अंदर है। तो अथॉरिटी अपने आप में स्टेट है, और अथॉरिटी सेल भी है, अथॉरिटी रेलवे भी है, अथॉरिटी विधानसभा, विधान परिषद, लोकसभा, राज्यसभा भी है, सब अथॉरिटी है। तो ध्यान रखिएगा, राज्य की परिभाषा जो आर्टिकल 12 है ये अथॉरिटी की बात करता है, ये स्टेट की बात करता है, और स्टेट क्या क्या है आपको समझ में आ गया। अब अगला पॉइंट यहाँ पे क्या कहता है, अगला आर्टिकल 13। 13 आर्टिकल ना बहुत इंपॉर्टेंट है, मुझे बहुत इंपॉर्टेंट लगता है। पता है क्यों? क्योंकि एक ऐसा आर्टिकल है जो आ, आ, रास्ता दिखा देता है लोगों को, अथॉरिटी को। जैसे कि मैंने आपको कहा था कि जो फंडामेंटल राइट है अगेंस्ट द स्टेट है, ये बात मैंने आपको बोला था कि fundamental right is against the state, ये बात मैंने आपको बोला था। तो जब ये बात मैंने आपको बोला है कि अगेंस्ट द स्टेट है, तो ये कौन सा आर्टिकल इसको प्रूफ करता है? तो आर्टिकल 13 इसको प्रूफ करता है। कैसे देखो, प्रूफ करता है कि मूल अधिकारों से असंगत, हिंदी में पढ़ रहा हूं मैं, इंग्लिश में बहुत पढ़ लिया, थोड़ा हिंदी में पढ़, इंग्लिश में लिखा हुआ है, law law inconsistent with consistent with और derogation of the fundamental right, मूल अधिकारों के असंगत या उनका अल्पीकरण करने वाली विधियां। यहाँ पे मैंने सिर्फ इतना ही लिखा है, इसका पूरा क्या है आपको मालूम है? इसका पूरा है कि मूल अधिकारों से असंगत, यानी कि वैसा कानून, वैसा लॉज जो कि फंडामेंटल राइट से मेल नहीं खाता हो, एक, और दूसरा फंडामेंटल राइट को कमजोर बनाता हो, यहाँ पे अल्पीकरण, अल्पीकरण कमजोर बनाता हो, डी डेरोगेशन यानी कि कमजोर बनाता हो फंडामेंटल राइट को, वो लॉ, वो कानून शून्य माना जाएगा, जीरो माना जाएगा। ये है आर्टिकल 13, बहुत इंपॉर्टेंट है। मतलब ये कह रहा है कि तुम अथॉरिटी हो तो हो, ध्यान से सुनना, आर्टिकल 13 में बता रहा हूं बड़े गौर से, तुम अथॉरिटी हो तो हो, लेकिन कोई भी ऐसा कानून नहीं बनाएगा जो फंडामेंटल राइट के अगेंस्ट हो, या कोई भी ऐसा कानून नहीं बनाएगा जो फंडामेंटल राइट को कम करता हो, फंडामेंटल राइट का अल्पीकरण करता हो। अगर तुम बनाएगा तो तुम्हारा कानून जहां तक अल्पीकरण करता है वहां तक शून्य माना जाएगा। ये आर्टिकल 13 है। देखो कितना बड़ा आर्टिकल है और इसको लोग इग्नोर कर जाता है। मुझे बहुत पसंद आता है ये आर्टिकल। मतलब तुम कोई ऐसा कानून नहीं बना सकता है जो फंडामेंटल राइट का अगेंस्ट करता है। यहाँ पे थोड़ा सा है कुछ कुछ पॉइंट जो खास करके डिफेंस स्टाफ्स है ना उनके लेकर के, हालांकि उनका आर्टिकल अलग से लिखा हुआ है तो वहाँ पे हम बात कर लेंगे। लेकिन देखिए 13 क्या कितनी बड़ी बात कहता है, तो इसको आप समझिएगा, 13 बहुत बड़ी बात है, ठीक है। अब चलिए फंडामेंटल राइट के अगले सेशन में हम लोग बात करते हैं। अगला सेशन हमारा फंडामेंटल राइट का है राइट टू इक्वालिटी, यानी कि आर्टिकल 14 से लेकर के आर्टिकल 18, जिसको हम कहते हैं समता का अधिकार। हिंदी और इंग्लिश दोनों वाले बच्चे बड़े गौर से देखेंगे क्योंकि दोनों में यहाँ पे लिखा हुआ है राइट टू इक्वालिटी। यहाँ पे एक बात एक ध्यान दीजिएगा कि 14, 15, 16, 17, 18 हमने यहाँ पे चारों का लिखा हुआ है, चारों यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है। Article 14 equality before law, equal protection of law, यानी कि विधि के समक्ष समता, विधि के समान संरक्षण, आर्टिकल 14 कहता है। 15 कहता है prohibition of discrimination on the ground of religion, race, caste, sex और बर्थ प्लेस, यानी कि धर्म, मूल, जाति, लिंग और जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं होगा। मैं आपको एक एक आर्टिकल यहाँ से समझाता हूँ और आपके एग्जाम के क्वेश्चन को भी यहाँ पे आपको बताने की कोशिश करता हूँ, ठीक है। ध्यान में दीजिएगा। आर्टिकल 14, आर्टिकल 14 क्या कहता है कि विधि के समक्ष समता या विधि के समान संरक्षण, ये दो बातें यहाँ पे लिखा हुआ है 14 में। तो ये कहना ये चाहता है कि कानून के नजर में सब समान है, सब समान है, कानून के नजर में सब समान है, सब समान है। आप लोगों ने माझी फिल्म देखा है? माझी फिल्म, माझी फिल्म का जो एक्टर होता है वो बहुत दिनों बाद कहीं बाहर रह रहा होता है, बहुत दिन बाद गांव आता है। गांव में आता है एक अच्छे से, मतलब जो भी है कपड़े वपड़े पहन वहन के, और खूब सबको प्रणाम करता है, पैर छूता है, गले लगता है, ये वो और ऐसे वैसे। फिर बाद में जब पता चलता है, मतलब जाति विशेष की ये पूरी कहानी कही गई है माझी में। मैं यहाँ पे कोई जाति आधारित बातें नहीं करने आया हूँ, मैं बस उदाहरण दे रहा हूँ आर्टिकल 14 का।
तो उसमें एक पैर वैर छूता है, कपड़े वपड़े पहनते हो, और फिर जब पता चलता है गांव के तथाकथित सवर्ण वर्गों को, तो वो उसकी पिटाई कर देते हैं। तो फिर वो खड़ा हो गया, क्या कहता है, सरकार ने अनाउंसमेंट किया है, सब समान है, सब समान है। ये बात माझी फिल्म में, जो माझी फिल्म के नायक होते हैं वो बोलते हैं। तो ये ध्यान रखिएगा, आर्टिकल 14 सब समान है, किसी भी आधार पे किसी से के साथ भेदभाव नहीं किया जाएगा, आर्टिकल 14। और एक बात और याद रखिएगा, आर्टिकल 14 अपने आप में बहुत बड़ा आर्टिकल है, क्योंकि जहां कहीं भी फंडामेंटल राइट के उल्लंघन की बात आ जाती है, आर्टिकल 14 एकदम से खड़ा हो जाता है। हम भी हैं, हम भी हैं, हम भी हैं, समानता का अधिकार नहीं। जैसे कि मेल फीमेल में आ, लिंग भेद की बात आ गई, तो लिंग भेद की बात आ गई तो आर्टिकल 15 भी है, 14 कहेगा हम भी हैं, समानता का अधिकार हम भी हैं, सब कानून के नज़र में सब समान है। तो 14 एक ऐसा आर्टिकल है जो हर जगह अपने आप ऑटोमेटिक क्या हो जाता है, अप्लीकेबल है, अप्लीकेबल है ऑटोमेटिक। तो 14 में दो तरीके की बात है, विधि के समक्ष समानता, समता और विधि के समान संरक्षण। यहाँ पे दो बातें हैं और इस दोनों बातों को मैं आपको अगर थोड़ा सा समझाऊं, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं समझाऊंगा, तो कुछ ऐसा है। देखिए, कानून के नज़र में तो सब समान है, ठीक है, कानून के नज़र में सब समान है। तो क्या अगर कोई गलती होता है, अब यहाँ पे एग्जाम का एग्जाम्पल देता हूं मैं 14 को, अगर कोई गलती होता है तो यहाँ पर ये बच्चा है और यहाँ पे ये एडल्ट है, ठीक है, यानी कि बड़ा है, तो ये बच्चा है, एडल्ट है, क्या सजा दोनों को समान होगा? आर्टिकल 14 के हिसाब से तो सजा दोनों को समान होना चाहिए, लेकिन क्या सजा दोनों को समान होगा? तो अगर सजा नहीं होगा ना, क्योंकि जुवेनाइल बना हुआ है, आपको जानते हैं कि 16 वर्ष या 18 वर्ष से कम उम्र के जो बच्चे होते हैं, अगर कोई गलती करते हैं, आपराधिक घटनाएं करते हैं, तो उनको जुवेनाइल कोर्ट और फिर उनको रखा जाता है, फिर उनको सिखाया या रे किया जाता है, फिर छोड़ दिया जाता है। लेकिन जब एडल्ट होता है तो उनको उसी तरीके से सजा होता है जैसे सबको होता है। तो क्या ये दोनों एक समान होगा? यहाँ पे कानून के नज़र में तो सब समान है, लेकिन वहां पे ये जो दो अंतर, ये जो अंतर है विधि के समक्ष समता और विधि के समान संरक्षण, ये अपने आप में वही बात कहता है कि कानून के नज़र में सब समान है, लेकिन लेकिन संरक्षण दिया जाएगा कानून के अनुसार। क्या संरक्षण दिया जाएगा? अगर बच्चा है तो उसको उसी हिसाब से कानून बनाया जाएगा और एडल्ट है तो उसको उसी हिसाब से कानून बनाया जाएगा। हाँ, भेदभाव यहाँ पर तब माना जाता कि जब बच्चा है और दूसरा बच्चा भी है और दोनों के सजा में भेदभाव कर दिया जाए, अगर एक ही तरह का अपराध किया है तो, तो यहाँ पे भेदभाव हो जाए, तब भेदभाव माना जा सकता है। लेकिन अगर एक बच्चा है एक बड़ा है, तो वहां पे अगर कानून अलग अलग है तो ये भेदभाव नहीं है। यही ये दो बातें कहता है कानून के विधि के समक्ष समता और विधि के समान संरक्षण। चलिए 15 क्या कहता है, धर्म, मूल वंश, जाति, लिंग, जन्म स्थान के आधार पर भेदभाव नहीं किया जाएगा। यानी कि किसी के साथ भी इंग्लिश में लिखा हुआ है, धर्म, रेस, कास्ट, सेक्स और बर्थ ऑफ प्लेस के आधार पे भेदभाव नहीं किया जाएगा कि वो कुआं सवर्णों का है, वहां पे कोई दूसरे जाति वाले जाकर के पानी नहीं भरेंगे, ये नहीं होगा। उस रेस्टोरेंट में कोई जाके नहीं बैठेंगे। अच्छा, यहाँ पे याद आ गया मुझे रेस्टोरेंट से, आ, जब अंग्रेजों का दौर था और अंग्रेज मतलब इंग्लैंड, ब्रिटेन, जिसको ग्रेट ब्रिटेन कहा जाता है, झूठा ग्रेट ब्रिटेन, खैर, तो ब्रिटेन जब पूरे दुनिया में किसी तरीके से अपना शासन व्यवस्था बनाए हुए था और अधिकार कर रहा था, तो साउथ अफ्रीका में वहाँ पे लिखा था काले और कुत्ते, काले और कुत्ते इस बीच पे नहीं नहाएंगे, या फिर काले और कुत्ते, blacks and dogs are not allowed in that restaurant, not allowed in that beach, मतलब नहाने का जगह जो होता था समुद्र किनारे या रेस्टोरेंट जहाँ खाने का जगह, तो काले और कुत्ते मतलब जो काले लोग थे, जो ब्लैक लोग थे, उनको कुत्तों के समान माना जाता था या उससे भी नीचे माना जाता था। तो ये जो भेदभाव है, यानी कि किस आधार पे भेदभाव हो गया, दो आधार पे, एक रेस के आधार पे भेदभाव हो गया और एक रेस के आधार पे ये ज़्यादा भेदभाव है, इसको रेस के आधार पे कहेंगे। और भारत में जाति आधारित भेदभाव आपको दिखाई पड़ता है, जो कि मैंने इससे पहले एग्जाम्पल दिया कि ये सवर्णों का कुआं है, सवर्णों का आ, आ, क्या बोलते हैं बैठक है, सवर्णों का मंदिर है। मंदिर को लेकर के तो आप जानते हैं कि स्वतंत्रता संग्राम में मंदिर को लेकर के आंदोलन चला था, आज भी मंदिर को लेकर के आंदोलन चल रहा है कि महिलाएं चाह रहे हैं केरल के सबरीमाला में एंट्री करने को लेकर के, तो वहाँ पर सेक्स को लेकर के हो गई। तो ये भेदभाव नहीं होना चाहिए, आर्टिकल पंद्रह कहता है। तो आर्टिकल पंद्रह क्या कहता है, भेदभाव नहीं होगा। किस आधार पे नहीं होगा, धर्म के आधार पे नहीं होगा, हिंदू मुसलमान सिख ईसाई नहीं किया जाएगा। कास्ट के आधार पे नहीं होगा, बड़े जात छोटे जात जैसी बात नहीं होगी। लिंग के आधार पे नहीं होगा, यानी कि महिला पुरुष के आधार पे नहीं किया जाएगा, या कोई ट्रांसजेंडर है तो भी नहीं। और उसमें क्या है, रेस के आधार पे, यानी काले गोरे निग्रो मैंग्लोइड एस्ट्रोलाइड काकेशियाई, या फिर तुम आ, क्या बोलते हैं इस मूल के हो, तुम उस मूल के हो, तुम मलेशियाई हो, तुम बिहारी हो, तुम महाराष्ट्रन हो, तो इस आधार पे भेदभाव नहीं होना चाहिए। आप जानते हैं कि किस तरीके से बिहारी के नाम पे भेदभाव चलता है पूरे देश में, ये कोई छुपी हुई बातें नहीं है। उसके बाद यहाँ पे जन्म स्थान, जन्म स्थान के आधार पर, जो कि बिहारी कह लिया या जम्मू कश्मीर के आधार पे, या फिर हम अंडमान निकोबार को ले ले, यूपी को ले ले, कहीं भी इस आधार पे भेदभाव आप नहीं करेंगे, ठीक है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो जहाँ है वहीं पे भेदभाव करता है। सबसे बड़ी बात है, हम खुद जाके बाहर झेलेंगे और अपने घर में ही हम खुद दूसरे का भेदभाव करेंगे। तो ये जो दो तरीके के नेचर है इंसान का, ये सबसे बड़ा खराब बात है। चलिए अब हम लोग बात करते हैं आर्टिकल 16 का। आर्टिकल 16 ये क्या कहता है, equality of opportunity in the matter of public employment, यानी कि सरकारी नौकरी में जो मौके हैं उसमें समानता की बात की गई है। सरकारी नौकरी में मौके की समानता। यहाँ पे एक बात समझिएगा, लोक नियोजन के विषय में अवसर की क्षमता, यानी कि लोक नियोजन के विषय में अवसर की क्षमता की बात यहाँ पे की गई है, सरकारी नौकरी में अपॉर्चुनिटी। अब यहाँ पे आप कहेंगे कि सर वहां पे रिजर्वेशन है, सर वहां पे ये है, तो देखो रिजर्वेशन है हम मानते हैं, तो रिजर्वेशन इसी आर्टिकल 14 में लिखा हुआ, आर्टिकल सॉरी आर्टिकल 16 के 1 2 3 4 जो सब पार्ट्स है उसमें रिजर्वेशन की बात की गई है, जिसमें एस सी एस टी को पहले से रिजर्वेशन दिया गया है, एस सी एस टी को पहले से रिजर्वेशन दिया गया है। ओबीसी को रिजर्वेशन बहुत बाद में मिला है, 1990 में ओबीसी को रिजर्वेशन दिया गया था और उस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री थे, कोई बता सकता है क्या उस समय हमारे देश के प्रधानमंत्री कौन थे जिस समय ओबीसी को रिजर्वेशन दिया गया था? एक बार कमेंट करके बताओ, बिना सर्च किए हुए इंटरनेट से, ईमानदारी से करके बताओ। 1990 मैंने बता दिया भारत के प्रधानमंत्री कौन थे जिन्होंने रिजर्वेशन दिया था ओबीसी को। चलिए, तो क्या हुआ था कि नाइन, मैं ओबीसी के रिजर्वेशन का कुछ कहानी थोड़ा सा बता दूं तो आर्टिकल 16 में थोड़ा सा बात कहने के लिए मेरे पास हो जाता है। तो उस समय कहानी क्या हुआ था कि आ, मंडल कमीशन 1977, 1977-78 में मंडल कमीशन को नियुक्त किया गया था जब जनता पार्टी की सरकार बनी थी, जब इंदिरा गांधी जी जेल गई थी जिस समय में। आ, इस ठीक इमरजेंसी की बाद का दौर है, इमरजेंसी खत्म हुआ था उसके बाद का दौर है, इलेक्शन हुआ था, इंदिरा गांधी जी को कुछ समय के लिए जेल में जाना पड़ा था और जनता पार्टी की सरकार बनी थी। मंडल कमीशन को नियुक्त किया गया था जनता, जनता पार्टी के सरकार के द्वारा और मंडल कमीशन ने एक पूरा का पूरा रिकमेंडेशन दिया था जिनमें उन्होंने लगभग सैंतीस सौ three hundred three thousand seven hundred twenty सैंतीस सौ बीस शायद जातियों का उल्लेख किया था, जो कि ओबीसी के अंतर्गत उन्होंने रखा था उसको, अदर बैकवर्ड क्लास यानी कि ओबीसी के अंतर्गत रखा था। उसमें उन्होंने कहा था कि ये सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़े हैं। उन्होंने कुछ आ, ऐसा बात नहीं कहा था जिसमें कि पॉइंट हो, उन्होंने कहा था आर्थिक और शैक्षणिक, तो सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़ा हुआ है ये, सामाजिक और शैक्षणिक रूप से पिछड़ा हुआ, सॉरी आर्थिक नहीं, सामाजिक और शैक्षणिक, और उसको अपलिफ्ट करने के लिए, उसको ऊपर उठाने के लिए उन्होंने रिजर्वेशन का एक प्रस्ताव दिया था। ठीक है, ये मंडल कमीशन की बात है। मंडल कमीशन के जो रिपोर्ट थे वो ठंडे बस्ते में चली गई। किस लिए चली गई? क्योंकि दो साल बाद जनता पार्टी की सरकार गिर जाती है। इंदिरा गांधी जी बहुत बड़े बहुमत से, बहुत बड़े बहुमत से इंदिरा गांधी जी दोबारा गवर्नमेंट में आती हैं और जनता पार्टी की जो सरकार का ये मंडल कमीशन का रिपोर्ट था उनको रोक देता है, ठंडे बस्ते में डाल देती हैं। फिर आते हैं 1919, 1990 का दौर, और जब हमारे बीपी सिंह, नाम बता दिया मैंने, जब बीपी सिंह प्रधानमंत्री थे तो बीपी सिंह के सम, उन्होंने सोचा कि क्यों ना मंडल कमीशन को ऊपर लाया जाए और एक बड़े वर्ग को, जो कि लगभग भारत की आबादी का 50% से ज़्यादा पॉपुलेशन था, उसको खुश किया जाए, जिससे उनका वोट बैंक की राजनीति की बात हुई हो और उनको रिजर्वेशन भी मिल जाए। तो बीपी सिंह ने लाल किले से, और वो आपको यूट्यूब में मिल जाएगा वो भाषण, आप कभी भी ढूंढ करके देख लीजिएगा कि लाल किले से उन्होंने बोला था कि हम बहुत बड़े वर्ग को मांगने वाला नहीं देने वाला बनाया बनाना चाहते हैं, और इसके लिए ज़रूरी है कि उसको उसका उत्थान हो, उसको ऊपर लेके आए, और इसलिए उन्होंने रिजर्वेशन का अनाउंसमेंट किया पंद्रह अगस्त पंद्रह अगस्त के झंडा फहराने के दिन लाल किले से बीपी सिंह ने, विश्वनाथ प्रताप सिंह जो यूपी के बलिया, शायद बलिया के आसपास के रहने वाले थे, राजा राजा उनको कहा जाता था, राजा बाबू या राजा जी। ठीक है, चलिए, तो आर्टिकल 16 यहाँ पे समानता की बात करता है सरकारी नौकरी में, लेकिन वहीं पे कुछ आधारों पे राज्य जो है ना ये नियम बनाई है कि कुछ आधारों पे यानी सामाजिक शैक्षणिक रूप से पिछड़े हुए वर्गों को हम रिजर्वेशन दे सकते हैं, देंगे। और बिहार तो इसमें सबसे आगे निकल गया, आपको मालूम है बिहार के बारे में सबको रुला के रखा हुआ है। बिहार में तो ये हाल हो गया है कि लड़कन का शादी नहीं होगा, ब्याह नहीं होगा, हम आपको कह देते हैं। 35% रिजर्वेशन दे दिया है महिला को, 35% क्षैतिज रिजर्वेशन, मतलब रिजर्वेशन के कोटे को नहीं बढ़ाया है, जितना रिजर्वेशन है ना उसी में 35% महिला होगा। अब मतलब जनरल वालों को तो जनरल था, अब जनरल में क्या किया, तुम्हारे पास जितना सीट है उसका पैंतीस परसेंट महिला को दे दो। अब खाली महिला जो है ना नौकरी में जा रहा है, अब उसे ब्याह कौन करेगा? और अगर ब्याह उससे हो भी गया तो जो लड़का है वो चूल्हा चक्की चलाएगा, यानी कि वो लड़का खिलाए, बच्चा खिलाए, रोटी बनाए, और जो उनकी धर्म पत्नी है वो नौकरी करे। ये जरूरी है समानता के लिए, अगर पॉलिटी हम पढ़ रहे हैं, लेकिन ध्यान रखना जिस लड़के को नौकरी नहीं लगेगी उसका ब्याह नहीं होगा, क्योंकि उसका बीवी है वो नौकरी वाली है। तो बिहार में तो ये कहानी है कि नौकरी वाला का नौकरी वाला से ब्याह होगा, ऐसा तो आप जानते हैं ना, तो ध्यान रखिएगा। मतलब मुश्किल हो गया ब्याह, ब्याह होना मुश्किल हो गया बिहार में तो। नीतीश कुमार जी ने मतलब हद कर दिया, मतलब मतलब आप समझ रहे हैं ना, दिल का दर्द निकल रहा है बाहर। चलिए ठीक है, आगे हम लोग बात कर रहे हैं, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा 35%, अब ईबीएस भी आ गया 10%, इकोनॉमिक बैकवर्ड क्लास 10% ये ठगने के लिए दे दिया है, कोई बात नहीं है, लेकिन दे तो दिया। हमारे जैसे जो लोग हैं जिनको रिजर्वेशन का उनको लग रहा था कि मतलब मैं टीचर हूं और मैं जिस कम्युनिटी से बिलोंग करता हूं मैं उनके बिहाफ से थोड़ा सा बात कर रहा हूं, ठीक है, क्योंकि पढ़ाने के लिए हर टर्म को जोड़ना जरूरी होता है, आप उसको अलग तरीके से नहीं देखेंगे। तो टेन परसेंट दे करके खुश करने की कोशिश किया, बहुत ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता है, लेकिन चलो ठीक है, कोई बात नहीं है। चलिए, तो हम लोग बात कर रहे थे आर्टिकल 16 का, अब बात करते हैं आर्टिकल 17 का, यानी कि एवोल्यूशन ऑफ अनटचेबिलिटी, छुआछूत की समाप्ति, यहाँ पे अस्पृश्यता का अंत। एग्जाम में अपने आप में ये क्वेश्चन पूछा है बेटा, याद ध्यान रखिएगा, छुआछूत की समाप्ति एग्जाम में अपने आप में ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, कई बारी पूछा है कि किस आर्टिकल में, तो आर्टिकल 17 कई बारी पूछा है। ये छुआछूत की समाप्ति की बात आप जानते हैं, अच्छे तरीके से समझते होंगे, इसको एक्सप्लेन करने में समय ज़्यादा चला जाएगा। बस इतना मैं आपको कह सकता हूं कि छुआछूत समाप्त करने में ये आर्टिकल का योगदान कितना रहा है नहीं पता, इसलिए नहीं पता क्योंकि मैं गवर्नमेंट के डेटा में नहीं हूँ, लेकिन एक, एक आम आदमी के हिसाब से बात करूँ, वो, वो केजरीवाल वाला नहीं, ठीक है, अपना वाला आम आदमी, अगर एक आम आदमी के हिसाब से हम बात करें तो आर्टिकल 17 से ज़्यादा हम लोग छुआछूत को समाप्त करने में योगदान दिए हैं। कॉलेजेज, स्कूल, आ, काम मतलब जहां हम काम करने जाते हैं, काम का जगह, बसेज, रेलवे, रेस्टोरेंट, हॉस्पिटल, ये ये जितने भी चीज़ें हैं, सार्वजनिक चीज़ें, वो छुआछूत को समाप्त करने में सबसे ज़्यादा दिए हैं। हॉस्पिटल में आप कभी नहीं जाएंगे कि इस बेड पे हम नहीं सोएंगे क्योंकि बगल वाला बेड पे, बात समझ में आ रहा है। रेलवे में कभी भी नहीं आप ये सोचेंगे कि हम रिजर्वेशन जहाँ कराएं उसके ऊपर या नीचे, बात समझ में आ रहा है। या फिर हम स्कूल में ये सोच के नहीं जाएंगे कि हम स्कूल में इसलिए नहीं जाएंगे क्योंकि वहाँ पर हमारा साथी, तो ये बात ध्यान में रखिएगा। या जॉब करने के लिए आप इसलिए इनकार नहीं कर देंगे क्योंकि आपके जॉब के बगल वाले सीट पे जो जॉब कर रहा होगा वो, तो ध्यान रखिएगा यहाँ पे छुआछूत की जो बात हो गई है इसको समाप्त करने में हम आम आदमी, आम जन, साधारण आदमी बहुत योगदान दिए हैं, बहुत योगदान दिए हैं। और हालांकि अभी बचा हुआ है और हम ही लोग इसको समाप्त भी करेंगे। कोई कानून इसे समाप्त करने में इसलिए सफल नहीं हो पा रहा है क्योंकि इस कानून के इम्प्लीमेंट करने वाला भी कहीं ना कहीं उसी आधार पे वोट पा करके सरकार बना रहा है, इसलिए वो इसको इम्प्लीमेंट करने में ज़्यादा दिमाग नहीं लगा रहा है। हम आप अपने भाईचारा के हिसाब से इसको समाप्त कर रहे हैं, इस बात को मेरा मान लीजिए। और नहीं, अगर आपको लगता है कि गवर्नमेंट समाप्त कर रहा है तो गवर्नमेंट की नीतियों में, नीतियाँ तो है लेकिन उनकी नीतियों में इतनी दम नहीं है कि उन चीज़ों को रिमूव कर सके, क्योंकि उनकी नीतियाँ तब खोखली हो जाती है जब इलेक्शन में वो राजपूत, भूमिहार, यादव, कुर्मी, कोयरी, हरिजन ऐसा करके वोट बैंक की राजनीति करते हैं, उस समय ये सारी चीज़ें समाप्त हो जाती है। चलिए ठीक है, आगे बात करते हैं। आर्टिकल 18 यानी कि अनुच्छेद 18, एबोलिशन ऑफ टाइटल, उपाधियों की समाप्ति की बात हम लोग करते हैं, एबोलिशन ऑफ टाइटल की बात यहाँ पे करते हैं। ठीक है, तो जब एबोलिशन ऑफ टाइटल की बात करते हैं तो ये क्या कहता है आर्टिकल 18, वो हम आपको बताते हैं। देखिए आर्टिकल 18 में ये कहता है कि जितने भी उपाधियां हैं उसको समाप्त कर दिया जाए, जितने भी उपाधियां उसको समाप्त कर दिया गया है। ये उपाधि कैसी है वो समझिए थोड़ा गौर से। ये उपाधि है राय बहादुर की, ये उपाधि है नाइटहुड की, ये उपाधि है राजकुमार की, ये उपाधि है जमींदारी की, ये उपाधि है राजकुमारी की, रानी की, महाराजा की, प्रिंस की। ये उपाधियां ऐसे है जो जन्म से मिलती है, जो कर्म से नहीं मिलती है, उन उपाधियों की समाप्ति की बात की गई है आर्टिकल 18 में। मेरी बात बड़े गौर से समझिएगा और शायद इस तरीके से आप समझ ना पाए क्योंकि हमारे पास दूसरे उदाहरण होते हैं जिसको समझाने के लिए। गौर से समझिए, आर्टिकल 18 जो उपाधियों की बात कर रहे हैं वो उन उपाधियों की बात करते हैं जो उपाधि बांटी जाती थी किनको, जो चांदी के चम्मच लेके पैदा होते थे। चांदी के चम्मच का मतलब जो राजघराने में आया तो उसको राजा, राय बहादुर, सर, प्रिंस और ये और वो दे दिया गया, ये है, चाहे वो किसी लायक ना हो। लेकिन ध्यान रखिएगा इसी समय भारत सरकार और भी बहुत सारी उपाधियां चला रही हैं, भारत सरकार और भी बहुत सारी जो आ, क्या बोलते हैं पुरस्कार हैं वो चला रही है, जिसमें सबसे बड़ा हमारा जो राष्ट्रीय पुरस्कार है जिसको नेशनल अवार्ड बोलते हैं वो चलाते हैं। तो अगर हम नेशनल अवार्ड की बात करें यहाँ पे, ठीक है, नेशनल अवार्ड की अगर हम लोग बात करें तो आप जानते हैं कि भारत में चार प्रकार के नेशनल अवार्ड है। सबसे बड़ा जो नेशनल अवार्ड है, जो सबसे पहले मैं देखता हूं भारत रत्न, मैं बी आर लिख देता हूं, भारत रत्न, सचिन तेंदुलकर को भारत रत्न मिला है, आपको मालूम है। उसके बाद है हमारा पद्म, तो पद्म में यहाँ पे ध्यान रखिएगा जो पद्म पुरस्कार है वो तीन प्रकार के हैं पद्म पुरस्कार। सबसे छोटा है पद्म श्री, यहाँ पे लिख देता हूँ श्री, पद्म श्री है सबसे छोटा सारे पुरस्कार में, पद्म श्री, पद्म के तीनों में। उसके बाद है पद्म विभू, पद्म भूषण, भूषण यहाँ पे देखो पद्म भूषण, उसके बाद है पद्म विभूषण, उसके बाद क्या है पद्म विभूषण। तो पद्म श्री यहाँ पे लिखिएगा, यहाँ पर श्री लिखा हुआ है, अगर आपको नहीं दिखा तो मैं बोल रहा हूँ, ठीक है। ये पद्म श्री, पद्म भूषण जगह नहीं है, पद्म विभूषण और भारत रत्न। तो ये पुरस्कार उन्नीस सौ चौवन से दिया जा रहा है, नेशनल अवार्ड है, 1954 में शुरू किया गया था, 1914 से लगातार दिया जा रहा है। और आप जानते हैं कि हमेशा ये पुरस्कार हर साल दिया जाता है। भारत रत्न हर साल नहीं मिल पाता है, लेकिन पद्म विभूषण, पद्म विभूषण, पद्मश्री हर साल दिया जाता है कुछ ना कुछ लोगों को। इस साल भी दिया गया है। और ये current affairs का पूरा का पूरा कहानी है कि किसको किसको पद्म भूषण, पद्म विभूषण मिला है। कंगना रनौत जी को मिला है, आपको मालूम है। अभी मैं current affairs इसलिए नहीं पढ़ा पाता, पढ़ाऊंगा क्योंकि पॉलिटी के क्लासेस चल रहे हैं, हम पॉलिटी के क्लास के हिसाब से बात कर रहे हैं। जब current affairs की बात आएगी तो हम यहाँ पे बताएंगे कि किसको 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 पद्म भूषण, पद्म विभूषण मिला है, या फिर current affairs वाले सर आपको बता पाएंगे कि किसको किसको पद्मश्री, पद्म भूषण, पद्म विभूषण मिला है। इस बार इस बार भारत रत्न किसी को नहीं मिला है, ये बात मैं आपको बता सकता हूँ। और एक चीज़ और, आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत में किनको भारत रत्न नहीं मिला है, तो भारत रत्न का लिस्ट एक बार आप जरूर ध्यान में रखेंगे और उसको याद कर लेंगे, नहीं तो मैं भारत रत्न का लिस्ट आपको एक बार जरूर कन्वे कर दूंगा, एक बार जरूर आपको बता दूंगा। उसके बाद यहाँ पे एक और क्वेश्चन बनता है कि कौन ऐसे विदेशी है जिनको भारत रत्न दिया गया है। तो जैसे नेल्सन मंडेला है, उनको भारत रत्न दिया गया है, खान अब्दुल गफ्फार खान है, उनको भारत रत्न दिया गया है। तो ये ऐसे विदेशी है जिनको भारत रत्न दिया गया है, ये भी एग्जाम का क्वेश्चन बनता है। नेल्सन मंडेला को भारत रत्न दिया गया है, एक बात याद में रखिएगा। और क्वेश्चन क्या बनते हैं कि कौन ऐसे लोग हैं जिनको मरने के बाद पहली बार भारत रत्न दिया गया है? इस क्वेश्चन का जवाब तुम दोगे, हम नहीं देंगे, क्योंकि सारे क्वेश्चन का जवाब हम नहीं देंगे। एक दूसरा पॉइंट यहाँ पर यह है, क्वेश्चन आपसे क्या बनेगा भारत रत्न के बारे में कि कौन ऐसा पहला व्यक्ति है जो भारत रत्न बना था। तो आप जानते हैं कुछ लोग सर्वपल्ली राधाकृष्णन को मारते हैं यहाँ पे, और राधाकृष्णन जो भारत के उपराष्ट्रपति थे, पहली बार भारत रत्न मिला था, और उनके साथ एक और को मिला था, उनके साथ एक और किसको मिला था, ये तुम लिखोगे, ठीक है। पहला मैंने बता दिया, कुछ कुछ पॉइंट्स आप हमको बताएंगे। तो उपाधियों में यहाँ पे बात ध्यान में रखिएगा कि जो उपाधियों के अंत की बात होती है, आर्टिकल 18 में यहाँ पे लिखा हुआ है ना, उपाधियों का अंत, ये उपाधियों की अंत की बात वैसे उपाधि है जो कि राजा महाराजाओं वाली उपाधि थी, जो शुरू से दिया जा रहा था अंग्रेजों के द्वारा, राजाओं महाराजाओं के द्वारा, उन उपाधियों की अंत की बात की गई है। लेकिन जो कुछ पॉइंट है इसको आ, कहा गया है कि नहीं, ये उपाधि नहीं है, दरअसल ये एक्वायर है, यानी कि आपने देश के लिए ऐसा काम किया है कि आपको ये उपाधि दिया गया है। और भी बहुत सारी उपाधियां हैं, तो आप देश के लिए ऐसा काम किया है जिसलिए आपको उपाधि दिया गया है, इसलिए नहीं दिया गया है कि आप, जैसे सचिन तेंदुलकर को भारत रत्न मिल गया, तो क्या सचिन तेंदुलकर के बेटा को भी भारत रत्न मिल जाएगा? नहीं मिलेगा ना, जब तक वो काम नहीं करेंगे नहीं मिलेगा, ठीक है। उसी तरीके से तो आप कुछ काम करें, देश के हित के लिए करें, देश को रोशन करने के लिए करें, तो आपको ये दिया जाएगा। एक दूसरी बात यहाँ पे और मैं बताना चाहता हूँ, उस बात को ध्यान से आप समझेंगे, बड़े गौर से आप समझिएगा। वो बात यह है कि भारत रत्न या पद्मश्री या पद्म भूषण या पद्म विभूषण नाम के प्रीफिक्स में या सफिक्स में, यानी नाम के पहले या नाम के बाद में आप नहीं लिखेंगे, नहीं तो ये फंडामेंटल राइट का आ, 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 क्या बोलते हैं, वायलेशन हो जाता है। तो प्रीफिक्स और सफिक्स में इसको नहीं लिखेंगे, लेकिन आप जानते हैं कि लिख ही देते हैं लोग, ठीक है ना, उसको आपको पता है, बट ये है कि आप नहीं लिखेंगे। एक उपाधियों के अंत में एक और बात क्या है कि आप कोई विदेशी उपाधि एक्वायर नहीं करेंगे, और अगर कोई विदेशी उपाधि आपको लेना है तो आपको भारत के राष्ट्रपति से परमिशन लेना होगा। इस बात को ध्यान में रखिएगा, यहाँ से एग्जाम के क्वेश्चन बने हैं एक बार पीसीएस में कि विदेशी उपाधि किसके परमिशन से हम ले सकते हैं, तो भारत के राष्ट्रपति के परमिशन से विदेश का उपाधि हम क्या कर सकते हैं, ले सकते हैं। इस बात को आप ध्यान में रखेंगे। चलिए, तो ये हो गया हमारा 15, 16, 17, 18, यानी कि समता के अधिकार की बात कर लिए, राइट टू इक्वालिटी की बात हम लोगों ने कर दिया 14 से लेकर के 18 तक। इसमें क्या क्या लिखा हमने, <clears throat> विधि के समक्ष समता, विधि के समान संरक्षण। 14 में ये कह सकते हैं कि आ, कानून की नज़र में सब समान है, कानून की नज़र में सब समान है। 15 क्या कहता है कि भेदभाव नहीं होगा, किस आधार पे, religion, race, sex, birth place, caste के आधार पे भेदभाव नहीं होगा। आर्टिकल 16 क्या कहता है, पब्लिक एम्प्लॉयमेंट में भेदभाव नहीं होगा, सबको एक समान देखा जाएगा इसी आधार पे। किस आधार पे, रिलीजन, रेस, कास्ट, सेक्स और बर्थ ऑफ प्लेस। यहाँ पे रिजर्वेशन की कुछ बात की गई है, उसको हमने आपको समझाया। 17 क्या कहता है, अनटचेबिलिटी की बात करता है, 18 उपाधियों के अंत की बात करता है। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं।
ध्यान में रखिएगा। आगे आगे हमारा है स्वतंत्रता का अधिकार आर्टिकल 19 से 22, 19, 20, 21, 22 बहुत इंपॉर्टेंट है article 19। Exam point of view से आर्टिकल 19 बहुत इंपॉर्टेंट है। हालांकि हम आपको बात बता दें, जितने भी आपने अभी तक आर्टिकल पढ़ा है और जो भी चीज़ें आपने पढ़ा है वो सब इंपॉर्टेंट है एग्जाम में। अगर आप previous year question paper solve करेंगे तो आपको सॉल्व करता हुआ नजर आएंगे, आप, आप क्वेश्चन बनाते हुए नजर आएंगे। ये वीडियो थोड़ा बड़ा होगा, इस बात को आप जानते हैं, तो अगर वीडियो बड़ा होगा तो आप इसको पार्ट में देख सकते हैं, क्योंकि क्वेश्चन एग्जाम का छूटे नहीं, आपका क्वेश्चन एग्जाम का छूटना नहीं चाहिए, इस बात को आप अच्छे तरीके से समझ लीजिए। चलिए, आर्टिकल 19 क्या कहता है? आर्टिकल 19 कहता है protection of certain right, protection of certain right, कुछ अधिकारों का संरक्षण, प्रोटेक्शन ऑफ सर्टेन राइट, कुछ अधिकारों के संरक्षण की बात करता है आर्टिकल 19। वो अधिकार कौन-कौन सा है जरा एक बार देखते हैं। तो पहला है freedom of speech and expression, यानी वॉक, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता। यहाँ पे वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में क्या बात की गई है वो हम आपको बताते हैं। तो वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता में बोल कहा गया है कि बोलने की स्वतंत्रता है आपको। आर्टिकल 19 के एक का ए है, क्वेश्चन एग्जाम में बना है, इस बात को ध्यान रखिएगा। इसी, इसी के अंतर्गत क्वेश्चन एग्जाम का बताते हैं। फ्रीडम ऑफ प्रेस है, यानी प्रेस की स्वतंत्रता इसी के अंतर्गत है। Freedom of press, freedom of press है, प्रेस की स्वतंत्रता इसी के अंतर्गत है। किसके अंतर्गत? आर्टिकल 19 के एक के ए। और ये क्वेश्चन एग्जाम में बना है, वीवीआई है। जब भी मैं एग्जाम का क्वेश्चन बोलता हूं तो आप इसको ध्यान में रखेंगे। चलिए, अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता क्या होता है वो मैं आपको समझाता हूं। व्हाट इज द एक्सप्रेशन, है ना, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन। आप गाना लिखते हैं, आप गजल लिखते हैं, आप फिल्म बनाते हैं, आप पढ़ाते हैं, आप आर्टिकल लिखते हैं, आप टेलीविज़न देखते हैं, आप रेडियो सुनते हैं, आप, आप अखबार निकालते हैं, आप मैगजीन निकालते हैं। These all are expression, ठीक है। आप भाषण दीजिए कहीं खड़ा होकर के, ये भी एक्सप्रेशन है। तो एक्सप्रेशन की स्वतंत्रता बहुत जरूरी है और कहते हैं कि ये सबसे बड़ी स्वतंत्रता है। एक, एक, एक राष्ट्रपति हुए अमेरिका के, नाम सुना होगा अब्राहम लिंकन, उनका नाम आप लोगों ने जरूर सुना होगा। उनका एक कोट है जो मुझे याद आ रहा है, अगर मैं गलत हूं तो मुझे करेक्ट कर दीजिएगा, कि मैं जानता हूं कि तुम गलत बोल रहे हो। ध्यान रखिएगा, मैं जानता हूं, और अपने आप में कितनी बड़ी ये बात है, इसको अगर गौर से आप समझ ले तो बहुत बड़ी बात हो जाएगी। मैं जानता हूं कि तुम गलत बोल रहे हो, लेकिन तुम बोलो, इसके पक्ष में हम हैं। ठीक है, मतलब हम जान रहे हैं कि तुम जो बोल रहे हो वो सही नहीं है, लेकिन तुम बोल रहे हो और तुम बोलो, इसके हम पक्ष में हैं, क्योंकि तुम्हारा बोलना चुप नहीं होना चाहिए। इस बात को ध्यान में रखिएगा। तो ये आर्टिकल बड़ा इंपॉर्टेंट है, वाक व्यक्ति। और ये बोलना सिर्फ मुंह से बोलना नहीं होता है, ये बोलना किताब से बोलना होता है, सिनेमा से बोलना होता है, नाटक से बोलना होता है, और जितने भी अभिव्यक्ति के साधन है, अखबार हो सकते हैं, मैगजीन हो सकते हैं, वीडियो रिकॉर्डिंग हो सकता है। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं, ये अभिव्यक्ति के साधन है, सारे अभिव्यक्ति के साधन है। इस बात को ध्यान में रखना आप लोग, प्लीज गलती मत कर लेना। चलो ठीक है, तो आर्टिकल 19 एक का ये क्या कहता है? Freedom of speech and expression, वाक एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता, फ्रीडम ऑफ प्रेस इसी के अंतर्गत आते हैं। अगला दूसरा है to assemble peacefully and without arms, यानी शांतिपूर्वक बिना शस्त्र के सम्मेलन, ये दूसरा है, यानी कि आर्टिकल वन का ए है, आर्टिकल वन का बी है। एक बात ध्यान में रखिएगा, जरा मैं आगे बढ़ूं उससे पहले कि पहला जो मैंने आपको बताया कि फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन, लेकिन एक चीज मैं आपको बताऊं, हमारे संविधान में आजादी है, हमारे संविधान में आजादी है, लेकिन हर आजादी एक लिमिटेशन के साथ है। मैं फिर से बताऊं, हमारे संविधान में आजादी है लेकिन हर आजादी एक लिमिटेशन के साथ है। जैसे मुझे बोलने की आजादी है, आपको बोलने की आजादी है, लेकिन ये बोलने की आजादी का मतलब ये नहीं कि तुम किसी को गाली बक दो, गाली बक दोगे तो मुंह फुला दिया जाएगा। बोलने की आजादी इतना यहां तक लिमिट हो जाता है। जैसे पेंटिंग करना, ये भी एक अभिव्यक्ति है, तो पेंटिंग की आजादी है, आप पेंटिंग बनाइए, लेकिन एम एफ हुसैन का नाम आप लोगों ने सुना होगा, मकबूल फिदा हुसैन, उनको भारत से बाहर निकाल दिया गया था। क्यों? क्योंकि एक पार्टिकुलर रिलीजन के अगेंस्ट में जाकर के उन्होंने कुछ गलत तरीके से पेंटिंग किया कर दिया गया था। तो आजादी आपके एक लिमिटेशन के बाद समाप्त हो जाता है, ठीक है। आप बोलिए, लेकिन जैसे देखिए बार कभी कभी आप छोटे छोटे क्लिप वीडियो में देखते होंगे कि भारत के आज़ादी, सॉरी, भारत के सरकार के खिलाफ आप बोले, लेकिन भारत के खिलाफ अगर आप बोलेंगे, मतलब उनको गाली बकेंगे, तो फिर वो आपका एक्सप्रेशन नहीं है, तब आपको पुलिस पकड़ लेगी। मतलब गवर्नमेंट के अगेंस्ट अगर बोलते हैं नहीं बीजेपी खराब है, अब चूंकि बीजेपी गवर्नमेंट में तो उसी के अगेंस्ट बोलेंगे, या फिर कांग्रेस खराब है, अगर कांग्रेस गवर्नमेंट में तो उसी के खिलाफ बोलेंगे तो कांग्रेस खराब है, या कोई दूसरे दल खराब है तो वो अच्छे काम नहीं करते हैं, उनके नेता करप्ट है, ऐसा करके हम बोल सकते हैं। लेकिन हम ये बोले, जो कि हम नहीं बोलेंगे भारत के खिलाफ में, तो वो गलत है, फिर वहां पे जेएनयू वाली कहानी हो जाएगी। और मैं वो शब्द बोलना नहीं चाहता हूं, क्योंकि आप प्यार करते हैं, हम भी प्यार करते हैं, अपने देश से हर कोई प्यार करता है, जो इस देश में जन्म लिया है हर अपने कंट्री से प्यार करता है, पूरे दुनिया में हर लोग अपने अपने देश से प्यार करता है और अपने देश का साथ लेकर के चलिए। चलिए ठीक है, आगे हम बात करते रहेंगे आपके साथ। तो to assemble peacefully and without arm, शांतिपूर्वक बिना शस्त्र के सम्मेलन। यहाँ पे शांतिपूर्वक बिना शस्त्र का सम्मेलन आप कीजिए, कोई रोकने वाला नहीं। आप जानते हैं हम लोग सम्मेलन करते हैं, बैठ जाते हैं, मीटिंग कर लेते हैं, इकट्ठा बैठ जाते हैं, चलो ठीक है होली का मीटिंग हो रहा है, होली इस तरीके से खेला जाएगा, चलो ठीक है कुछ चीज़ का मीटिंग हो रहा है, हम इस तरीके से इस काम को करेंगे, गाँव के उत्थान के लिए मीटिंग चल रहा है इस, लेकिन उस मीटिंग में सशस्त्र बात नहीं होनी चाहिए, यानी कि सशस्त्र सम्मेलन नहीं कि बंदूक लेकर के सम्मेलन कर रहे हैं, फिर तो उस सम्मेलन पर ऐसा ऐसा लाठी बरसेगा कि दर्द बहुत बहुत जगह से निकलेगा, इस बात को समझ लेना, ठीक है। तो सशस्त्र सम्मेलन नहीं, क्योंकि ये आपके लिमिटेशन के आगे निकल गया।
आगे, टू फॉर्म एसोसिएशन यूनियन, संगम या संघ बनाना, ये तो आप जानते हैं स्कूल कॉलेजों में लोग छोटे छोटे यून, यूनिटी बना लेते हैं, चार पांच ग्रुप के स्टूडेंट होते हैं, यूनिटी बना लेते हैं कि हमारा ये ग्रुप है, हम इस तरीके से ये काम करेंगे। या कभी कभी कोई होते हैं जो डेवलपमेंट के काम में होते हैं, कुछ कुछ काम कुछ कुछ काम में, लेकिन वही ग्रुप अगर कुछ गलत, कुछ ग्रुप ऐसे होते हैं जो ड्रग्स बेचने का काम करते हैं, आपको मालूम है, और उनको जब पुलिस पकड़ती है तो फिर वहाँ वहाँ से ड्रग्स निकलता है जहाँ जहाँ उसने छुआ भी नहीं होगा। तो पॉइंट यहाँ पर यह है कि ध्यान में रखिएगा, तो संगम या संघ बनाना या आप ऑर्गेनाइजेशन बनाना, एनजीओ बनाना बहुत ज़रूरी है, बनाते भी हैं, बनाना चाहिए। जैसे एनजीओ बनाते हैं आप, इंस्टीट्यूशन बनाते हैं, आप कोई कमेटी बना लेते हैं, आप डेवलपमेंट को लेकर के कोई संघ बना लेते हैं, बहुत सारी चीज़ें आप जानते हैं। जो आप पॉलिटिकल पार्टी है वो भी एक तरीके का संघ है, जो एनजीओ है वो तरीके का संघ है या संगम है। लेकिन कोई भी संघ या संगम भारत के खिलाफ में नहीं होना चाहिए, देश के खिलाफ में, समाज के खिलाफ में, समाज के हित में होना चाहिए, उसके खिलाफ में नहीं होना चाहिए। और अगर खिलाफ में है तो फिर उसके ऊपर कार्रवाई होगा। आप जानते हैं कि सरकार समय समय पे कोई एनजीओ को बैन करती है, कुछ इंस्टीट्यूशन को बैन करती है। क्यों? क्योंकि वो कहीं ना कहीं आ, समाज के हित में और आ, संस्कृति के हित में या देश के हित में सही नहीं होता है। इस बात को आप समझते हैं। To move freely throughout the territory of India, Bharat के राज्य क्षेत्र में बिना टो रोक टोक जाने, मतलब पूरे भारत में आप घूमिए, आपको कोई रोक टोक नहीं करने वाला है। बस टिकट ले लेना ट्रेन का, और नहीं तो फिर वहां पे मत दिखाना कि हमारे पास आर्टिकल 19 है, लो भैया तख्ता पे लिख के चले हैं। भारत के राज्य क्षेत्र में बिना रोक टोक आने जाने वाला राइट हमारे पास में है। फिर तो वो जेल में आपसे पूछेगा, ठीक है। तो टिकट ले लेना, बाकी पूरे भारत घूमो, कोई रोकने वाला तुमको नहीं है, कहीं भी जाओ कोई रोकने। अब ऐसा भी है, यहाँ पर भी लिमिटेशन है कि किसी कारण बस आपको रोक दिया जाए। जैसे राहुल गांधी जा रहे थे पंजाब, एक बार मुझे याद है जब मैं पढ़ रहा था, तो वहाँ पर उनको रोक लिया गया। उस समय पंजाब में बीजेपी की गवर्नमेंट थी, तो वहाँ पर उनको रोक लिया गया। तो अब कारण ये दिया गया कि राहुल गांधी जी के जाने से चीज़ें गलत, मतलब मॉब जो है ना, जो पूरी की पूरी भीड़ है जो, वो गलत तरीके से हैंडल हो जाएगा। तो पता नहीं कितना अप्रोप्रिएट कारण है, लेकिन गवर्नमेंट चाहे तो ऐसा लगा सकती है। चाहे आप ये समझ सकते हैं कि आप आप कुछ इलीगल काम में है और आपको गवर्नमेंट ने बैन कर दिया, तो बैन कर दिया तो आप जाइए आइएगा तो आपको गवर्नमेंट पकड़ लीजिएगा। वैसे भी आप आउटलुक में हैं, आउटलुक मतलब ओवरलुक में आपको देखा जा रहा है कि भैया ये इसको पकड़ लेना है हमें। तो कुछ ऐसे चीज़ें हैं जहाँ पे आपको रोक टोक लगाया जा सकता है। बाकी नॉर्मली आप कहीं भी जाइए, ये कोई रोक, अभी कोरोना का समय है, आप देखिए गवर्नमेंट अगर लॉकडाउन लगा दिया है तो आप, आप मत जाइए, अगर नहीं लगाया है तो आप जाइए। लॉकडाउन में जाइएगा तो फिर एकदम मारेगा, बहुत बहुत मारता है, बहुत मारता है। चलो ठीक है, To reside and settle in any part of the territory of India, Bharat के राज्य क्षेत्र में निवास करने और बस जाने का अधिकार। भारत के किसी भी राज्य क्षेत्र में जाइए, वहां पे अपना, आपके पास आधार कार्ड होगा ना, ठीक है, तो वहां पे जाइए, आधार कार्ड दिखाइए, जमीन खरीदिए, घर बनाइए, किराए पे लेकर रह जाइए, कैसे भी रह जाइए। आप, अब हम अपनी बात करें तो हम तो काफी सालों से, हम तो अपने घर के लिए मेहमान हो गए हैं। मतलब मैं अपने घर जाता हूँ, जो ओरिजिनली मेरा गांव जहाँ है, वहाँ के लिए मैं मेहमान हूँ, मैं बाहर बाहर ही मेरा जीवन बीता है। पता नहीं मैं घर जाऊँगा तो परमानेंटली अगर कभी रहने के लिए जाऊंगा तो किस तरीके से वहाँ पे एडजस्ट करूंगा और कैसे वहाँ पे इंटरेक्ट करूंगा, ये बात की बात है। ये हमारी समझदारी होगी कि हम कैसे वहाँ पे करें। लेकिन ध्यान यहाँ पर यह कि आप कहीं भी बस जाइए। तो मैं अपने उदाहरण इसलिए दिया कि मैं बाहर बाहर ही रहा हूँ, तो हम कहीं भी, और कहीं भी मेरा घर नहीं है, जमीन खरीद के नहीं रखा हुआ हूँ, सब जगह किराए पर रहा हूँ, तो कहीं भी रह सकते हैं आप, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो to reside and settle in any part of territory of India, ये आर्टिकल 19 ही कहता है। एफ जिसको निरसित कर दिया गया, इसमें भी संपत्ति का अधिकार था तो इसको हटा दिया गया। कब हटाया गया? चौवालीसवें संविधान संशोधन से हटा दिया गया एफ में, ठीक है। जी, जी क्या कहता है? कोई भी वृत्ति, कोई भी आजीविका, कोई भी व्यापार, कोई भी कारोबार करो, एकदम फ्री है। तुम टीचर बन जाओ, जैसे हम मैं बना हुआ हूँ, तुम इंजीनियर बन जाओ, तुम आ, आ, बिल्डर बन जाओ, तुम आ, कुछ भी, कुछ भी काम करो, कोई भी काम करो, कोई भी व्यापार करो, कोई भी जीविका, तुम दुकान खोल लो, तुम, तुम व्यापारी बन जाओ, तुम कुछ भी करो। लेकिन अब ये नहीं तुम खेती करो। अब खेती करने के लिए आपको बोला है, आपको उपजाना है चावल और आप उपजा रहे हैं अफीम, ठीक है। आपको कह रहा है कि आप जो है ना सोना चांदी का दुकान खोले, आप, आप ज्वेलरी का दुकान खोले हैं और आप कर रहे हैं तस्करी, ठीक है, तो ये नहीं चलेगा। एक मतलब एक लिमिटेशन तक ही आपकी आज़ादी है, इस बात को समझिएगा। तो आर्टिकल 19 बहुत इंपॉर्टेंट है, लेकिन एक लिमिटेशन तक ही। बहुत सारे लोग आर्टिकल 19 के सिर्फ पहला वाला जो freedom of speech and expression है उसको पढ़ा करके आर्टिकल 19 समझ लेते हैं। दरअसल ये सब भी आर्टिकल 19 ही है, सी, ठीक है, तो इसको आप समझिएगा। मैंने आपको पहले भी कहा कि ये वीडियो बड़ा लंबा होगा क्योंकि फंडामेंटल राइट को हम पूरे अच्छे तरीके से देखने वाले हैं, तो इसको ध्यान से आप देखेंगे। ये आर्टिकल 19 है जिसमें हमने पहला, ये सबसे इंपॉर्टेंट है जो पहला है, क्योंकि इसको सबसे ज़्यादा लोग पढ़ा करके छोड़ देते हैं, तो इसका मतलब इंपॉर्टेंट है तभी इसको ऐसा करते हैं, ठीक है, और बाकी सब इंपॉर्टेंट है, हाँ ठीक है ना। तो एक्सप्रेशन की बात है, एक्सप्रेशन में गाली नहीं दीजिएगा, ठीक है। चलो आगे बात करते हैं। आगे हम लोग बात करते हैं आर्टिकल 20, यानी कि अब आर्टिकल 20 की अगर हम बात करें, यानी 20 की बात करें, तो 20 क्या कहता है? 20 कहता है अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण, ठीक है। देखो कितना अच्छा आपका कानून है, 20 और 22 इस दोनों को देखो एक ही साथ है। कितना अच्छा कानून है आपका कि मतलब पहले तो गलती करो, और उसके बाद आपको क्या अधिकार है वो हम आपको बताएंगे। मतलब भीमराव अंबेडकर साहब ने तो हद कर दिया। मतलब पहले आप गलती करो, अब हम बताते हैं कि तुम्हारा क्या राइट है, तुम गलती कर लिया ना, अब हम तुमको राइट बताते हैं। इतना होता है क्या? मतलब हद है। देखो ना सम्मान, अरे संविधान, हम तो कहते हैं कि जितने भी पढ़ने वाले बच्चे हैं आप सब और आपके जानने वाले जितने भी लोग हैं, वो सबको बोलो कि संविधान का एक एक इतना मोटा प्रति आता है और सौ डेढ़ सौ रुपया में आएगा, ज़्यादा महंगा नहीं है, और उसको खरीद के अपने घर में रख लो सिर्फ। मतलब आप ना पढ़ना चाहते हैं, हिंदी इंग्लिश दोनों वाला लेना, सिर्फ इंग्लिश इंग्लिश और सिर्फ हिंदी हिंदी वाला मत लेना, उसको रख लो, सिर्फ सिर्फ रख लो, बहुत ज़रूरी है। कभी भी पलट करके जब मन करे कि देखते हैं हमारा राइट क्या है, आपको वहाँ दिख जाएगा कि राइट क्या है, ठीक है। ओरिजिनल संविधान बिकता है मार्केट में, जाके बोलोगे संविधान क्या है, सौ डेढ़ सौ में मिल जाता है, ठीक है। चलो, अपराधों के लिए दोष सिद्धि के संबंध में संरक्षण कितना बड़ा राइट है वो देखो। ये क्या कहता है कि आपने अगर कोई गलती किया है तो उस गलती का सजा वही होगा जो वर्तमान में मौजूद है। ये नहीं कि कोई पहले से कोई कानून था उसके आधार पे आपको सजा दे दिया गया। मतलब नो एक्स फैक्टो लॉ, पूर्व पद कानून नहीं, पूर्व पद प्रभाव कानून नहीं, ठीक है। दूसरा क्या कहता है, दोहरी क्षति नहीं, यानी एक ही गलती के लिए दोबारा आपको सजा नहीं मिलेगा। तीसरा क्या कहते हैं कि नो सेल्फ इंक्रिमिनेशन, यानी स्व अभिशंसन, मतलब आपने गलती किया है और आप ही को कहा कि जबरदस्ती दवा बना करके कि तुम अपना गलती कबूल करो, तो जबरदस्ती कबूल नहीं करवाया जा सकता है, यानी कि आपको आप ही के गलती के खिलाफ में गवाह नहीं बनाया जा सकता है। मतलब अगर जब तक आप तैयार नहीं हो तो आर्टिकल 20 कितना इंपॉर्टेंट है वो देखो, कितना इंपॉर्टेंट है। इसको अगर अच्छे तरीके से समझते हैं आर्टिकल 20 को तो ऐसे समझो, मान के चलो कि तुम एक बकरी चुरा लिया है, मान के चलो तुम एक बकरी चुराया है, आर्टिकल 20 समझ समझा रहे हैं, बकरी चुराया मान के चलो, तो बकरी चुराया और बकरी चुराने का अगर अभी जो कानून है वो है पांच लाठी, कि तुमको पांच लाठी मारे हैं बकरी चुराने का, तो तुमको पांच लाठी ही मारा जाएगा, छठा लाठी नहीं मारेंगे, क्योंकि वही कानून कानून के हिसाब से आपको सजा मिलेगा। हो सकता है कि बकरी चुराने का सजा पहले, मतलब बहुत पहले पचास लाठी था, तो आपको पचास लाठी नहीं मारा जाएगा, क्योंकि वो बहुत पहले था, वो खत्म हो गया कानून। अभी कितना है, पांच लाठी, तो आपको पांच लाठी ही मारा जाएगा। तो ये समझ में आ गया। दूसरा है, अगर तुमने बकरी चुराया है, दूसरा समझा रहे हैं ये, अगर तुमने बकरी चुराया है और पांच लाठी तुम मार खा लिए, तो फिर अब अब पांच लाठी नहीं मार खाएगा उसी बकरी के लिए, क्योंकि तो बकरी तुम चुरा लिया। लेकिन अगर अब तुम्हारे मन में फिर बदमाशी आया, अभी पहले चुराया था तुम ललका बकरी, ठीक है, पहले चुराया कौन, ललका बकरी, अब चुराएगा तुम करियक्का बकरी, तो फिर पांच लाठी मारेंगे। तो काहे कि बकरी बदल गया ना, पहले लड़का था अब करियक्का है, यानी कि काला वाला है।
ठीक है, तो फिर पांच लाठी मारेंगे। तो पॉइंट यहाँ पर यह है कि ललका बकरी के लिए पांच लाठी खा लिया है तो फिर से ललका बकरी के लिए पांच लाठी नहीं खाएगा। अब कुछ बच्चे बोल रहे होंगे सर ललके बक, बकरी होगा दोसर होगा तब तब मार खाएगा, तब मार खाएगा, उसी बकरी के लिए नहीं मार खाएगा, ठीक है। चलिए उसी बकरी को बार बार चुरा लेता तब बार बार मार खाएगा, तो बार बार एक बार की गलती के लिए एक ही बार, ज्यादा दिमाग मत लगाना हमारे सामने में, क्योंकि जब ऑफलाइन क्लासेस होते थे तो इस तरीके के बच्चों के रिप्लाई आते थे, तो ध्यान रखना। तो ये दोहरी क्षति हो गया। नो सेल्फ इंक्रिमिनेशन, स्व अभिशंसन नहीं, मतलब आपने जो गलती किया है उसी के लिए आपको अभी खुद को लिए नहीं कहेगा कि तुम मान लो कि तुमने गलती किया है, जबरदस्ती नहीं करेगा, ठीक है। जो थर्ड डिग्री होता है ना, एकदम घुमा फिरा के मार मार के, तो ऐसा नहीं करेगा। लेकिन आप जानते हैं ऐसा होता है। ये सिर्फ पढ़ने के लिए बेटा, कानून पुलिस वाला के सामने में मत बात करना ये कि नो सेल्फ इंक्रिमिनेशन, और मारेगा, और मार, बहुत मारेगा, बहुत बहुत मारता है, ठीक है। हम हम जमशेदपुर में थे, तो जमशेदपुर में जहाँ रहते थे वहाँ पास में पुलिस स्टेशन था, तो जब भी हम काम करके वापस लौटते थे तो देखते हर शाम कोई ना कोई मिल पुलिस थाने पे पीट रहा होता था, हर शाम कोई ना कोई, तो ध्यान रखिएगा। चलिए आर्टिकल 21 बहुत इंपॉर्टेंट है। आर्टिकल 21 प्राण और दैहिक स्वतंत्रता का संरक्षण, बहुत बार एग्जाम में क्वेश्चन आया है। Article 21 protection of life and personal liberty, यहाँ पे पर्सनल लिबर्टी की बात की गई है आर्टिकल 21 में। एक बात ध्यान में रखिएगा कि जो पर्सनल लिबर्टी की बात आर्टिकल 21 में किया गया है ये कितना इंपॉर्टेंट है कि मेनका गांधी केस में, मेनका गांधी नाम सुना होगा, जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की सरकार जो पहली सरकार थी वो उसमें चाइल्ड मिनिस्टर थे, मिनिस्ट्री थी उनके पास, तो उनका एक केस था, उस केस में इन्होंने बहुत सारे अधिकारों को आर्टिकल 21 के अंतर्गत किया और बहुत सारे राइट्स आर्टिकल 21 के अंतर्गत दिखते हैं, सिर्फ ये एक लाइन नहीं दिखता है। जैसे कि राइट टू डिग्निटी, यानी कि आ, आ, सम, क्या बोलते हैं उसको, डिग्निटी के साथ रहने का अधिकार, ये भी आर्टिकल 21 के अंतर्गत है। राइट टू प्राइवेसी, प्राइवेसी यानी कि प्राइवेसी के साथ रहने का अधिकार, ये भी जो है ना आर्टिकल 21 के अंतर्गत है। राइट टू क्या बोलते हैं, पॉल्यूशन फ्री इन्वायरमेंट, ये भी आर्टिकल 21 के अंतर्गत है। राइट टू शेल्टर, आश्रय पाने का अधिकार, ये भी आर्टिकल 21 के अंतर्गत है। राइट टू हेल्थ, स्वास्थ्य का अधिकार यानी कि हॉस्पिटल मिले हमें, ये भी आर्टिकल 21 के अंतर्गत है। तो आर्टिकल 21 के अंतर्गत सिर्फ ये एक राइट नहीं है, राइट्स का एक पूरा का पूरा बहुत बड़ा लिस्ट है, उसको आप बड़े ध्यान से देखिएगा, जिसमें एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा है कि राइट टू प्राइवेसी या राइट टू डिग्निटी या right to live with dignity, right to life यानी जीवन का अधिकार, ये किसके अंतर्गत आता है? तो ये सब आर्टिकल 21 के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। प्राइवेसी वगैरह आप समझते होंगे अच्छे तरीके से।
आर्टिकल 21 राइट टू एजुकेशन, शिक्षा का अधिकार। शिक्षा का अधिकार ये आर्टिकल 21 के ए के अंतर्गत है और ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आया है, कई बार ही आया है। और ये जो क्वेश्चन एग्जाम में आया आर्टिकल 21 के ए शिक्षा का अधिकार, दरअसल ध्यान में देखिएगा इसे बाद में जोड़ा गया है। कब जोड़ा गया है? तो 86th अमेंडमेंट एक्ट 2002 में जोड़ा गया है, यानी कि छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा शिक्षा के अधिकार को जोड़ा गया है, आर्टिकल 21 के ए को जोड़ा गया है। तो ये यहां भी जोड़ा गया है छियासीवें संविधान संशोधन 2002 के द्वारा, और इसे कहां कहां जोड़ा गया? आर्टिकल 4 के ए में, यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज के ग्यारहवां जो ड्यूटी है वो भी यही है, राइट, मतलब एजुकेशन के लेकर के है कि पेरेंट को अपने बच्चों को स्कूल में नाम दाखिला कराना उनका कर्तव्य है। तो ऐसा करके एक कर्तव्य बनाया गया है, ग्यारहवां कर्तव्य जो आर्टिकल 4 ए के अंतर्गत आता है फंडामेंटल ड्यूटीज में, मौलिक कर्तव्य में, वो भी छियासीवें संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के द्वारा ही जोड़ा गया है। और आर्टिकल 21 ए भी इसी संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा जोड़ा गया है। इस बात को आप अच्छे तरीके से समझिएगा। तो 20, 21, 21 के ए, ये समझ में आ गया। चलिए बाईसवां की बात करते हैं, यानी कि आर्टिकल 22 की बात करते हैं। जब आर्टिकल 22 की बात करते हैं तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, 20 समझ में आ गया ना। देखो 20 क्या है, गलती किए हो उसके बाद आपका क्या है। 21 तो आपको पूरा बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको बहुत सारा राइट्स देता है, प्राइवेसी की राइट्स देता है, डिग्निटी की लाइफ राइट देता है, आपको लाइफ की राइट देता है, हेल्थ की राइट देता है, शेल्टर की राइट देता है, बहुत सारे राइट्स देते हैं आर्टिकल 21। 21 का ए एजुकेशन को लेकर के एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा है 21 के ए से, एक बात ध्यान रखिएगा। अमेंडमेंट से क्वेश्चन पूछा है 21 के ए के। अब चलते हैं 22 में। 22 क्या कहता है, कुछ दशाओं में गिरफ्तारी और निरोध से संरक्षण। अब यहां पे बात है, पहले तो क्या किया था कि तुमने गलती किया है, अब क्या राइट है। अब यहां पे है कि गलती को लेकर ही राइट है, लेकिन गिरफ्तार होने के समय क्या राइट है। कैसा कैसा राइट दिया है समझो। पहले की गलती करो तब राइट, और उसके बाद अब गिरफ्तार होने का क्या राइट है ये समझो। अब अब ये क्या है वो समझिए। Right to be informed to the ground of arrest, यानी कि तुम किस आधार पे हमको गिरफ्तार कर रहे हो वो हमको बताओ, गिरफ्तारी क्यों, ठीक है, किस लिए गिरफ्तार किया। सम्मन जब आया कोर्ट का गिरफ्तारी की, आपके खिलाफ सम्मन आया है, गिरफ्तारी आया है, किस बात का सम्मन है, तो आप दिखाइए पहले पेपर। तो आप आप पूछिए कि हमको क्यों गिरफ्तार किया गया है। आपने अगर सही में गलती किया है ना तो मत पूछना, और कम से कम ऐसा गलती किया है, जेब काट लिया है किसी को, जेब कतरो, ठीक है, किसी का जेब काट लिया, तो फिर मत पूछना, पुलिस बहुत मारेगा, मतलब बहुत मारेगा पूछते ही, ठीक है। चलिए हमको कानून समझाता है, ऐसे बोलेगा पुलिस वाला। Right to consult to be defend by the legal adviser, यानी कि अगर आपको गिरफ्तार हो गए हैं तो आप उनसे कहिए कि हमको वकील चाहिए, हमको वकील चाहिए। यहाँ पे वो बोल रहा है कि अब लीगल एडवाइजर चाहिए, यानी कि लीगल एडवाइजर का मतलब वकील चाहिए, तो ये भी आपका राइट है कि आप वकील माने। बाईसवां में कह रहा है, पहला कह रहा है कि आप ये कहो कि तुम किस आधार पे पकड़े गए हो, और दूसरा कह रहा है कि हमको वकील चाहिए। तीसरा क्या कह रहा है कि 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने में आपको रख देना है, ये बाईसवां कहता है। तीसरा, पहला कहता है कि अरेस्ट की बात, दूसरा कहता है कि लीगल एडवाइजर चाहिए, और तीसरा कहता है कि मजिस्ट्रेट के सामने में 24 घंटे के अंदर आपको रख देना है, ये आर्टिकल 22 कहता है तीसरा। तो 22 24 घंटे के अंदर, ठीक है, 22 और 20 इसको बड़े गौर से समझिएगा, ये आपका एक पॉइंट हो सकता है क्योंकि दोनों में सिमिलैरिटी है, दोनों में आपकी गिरफ्तारी, गलती, अपराध की जहां कहानी है। तो जहां तक 20 कहता है कि हमने गलती किया है, अब हमें क्या-क्या कानून लागू होगा, तो वो बकरी वाला कहानी सुनाए थे। और जहां 22 कहता है वहां पे कहता है कि अब गिरफ्तार करने आ गया है तो पहले हमको बताओ कि क्यों गिरफ्तार कर रहे हो, हमको वकील दो, और 24 घंटे के अंदर हमको मजिस्ट्रेट के सामने लेकर चलो, थाना में मत रखना, क्या कि थाना में तुम बहुत मारेगा, बहुत मारेगा, तो इस वजह से ध्यान में आप रखिएगा। चलिए ठीक है, अगला 22। उसके बाद इस आर्टिकल से हम आगे बढ़ते हैं और अब हम आगे बात करते हैं क्या, शोषण के विरुद्ध अधिकार, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, यानी शोषण के विरुद्ध अधिकार की बात हम लोग यहाँ पे करते हैं। देखिए जब शोषण के विरुद्ध अधिकार की बात करते हैं यहाँ पे, तो यहाँ पे दो आर्टिकल आता है, 23 और 24, और एग्जाम में ऑटोमेटिक अपने आप ये क्वेश्चन पूछ लेता है कि इनमें से कौन से आर्टिकल शोषण के विरुद्ध अधिकार, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन के अंतर्गत आता है, तो 23 और 24। तो 23 और 24 में क्या है, और 24 से तो एग्जाम में क्वेश्चन है, 24 से 14, यह ध्यान रखिएगा, 24 से 14। मेरा एक दोस्त जो है ना, जब हम लोग पढ़ रहे थे तो ऐसे ही हमको याद करवाया था, देखो 24 से 14 याद करो। क्या याद करो कि 14 वर्ष से कम उम्र के कोई भी बच्चा कहीं भी काम नहीं करेगा, कारखाना आदि में बालकों के नियोजन का प्रतिबंध, प्रतिषेध। तो इस तरीके से मुझे याद करवाया था, तो मुझे याद है 24 में 14, और मैं भी आपको बता दिया, तो ध्यान रखिएगा। तो पहले 23 कर ले, तेईस तेईस क्या कहता है, मानव के दुर्व्यापार एवं बलात् श्रम का प्रतिषेध, prohibition of trafficking human being and force labour. जबरदस्ती, जबरदस्ती से समझते हो ना, किसी से काम नहीं करवाना जबरदस्ती, ये है आपका आर्टिकल 23, ठीक है। और फोर्स लेबर का मतलब समझते हैं ना, बलात् श्रम या जो भी, तो इसको आप समझ रहे हैं फोर्स लेबर का, इसका मतलब होता है कि जबरदस्ती काम करना, जो पहले चलता था ना, ठीक है, कि काम करवा रहे हैं, पैसे भी नहीं दे रहे हैं, पैसे दे रहे हैं तो अपनी मर्जी से दे रहे हैं, तो ये चीज़ें ये आज भी है, ऐसा नहीं है, आज भी ये चलता है आर्टिकल 23। हालांकि ये आर्टिकल लिख दिया गया है, लेकिन इस पर बहुत ज़्यादा कंट्रोल गवर्नमेंट का नहीं है। मैं पूरे जिम्मेवारी से ये बात बता सकता हूँ, क्योंकि अगर मैं बोलने लगूंगा तो बहुत सारा बात आ जाएगा और आपका आंखें खुल जाएगी। आज का जितना भी नौकरी आप लोग करते हैं, खास करके पब्लिक सेक्टर से अलग जो नौकरी करते हैं उसमें आप देखिएगा कि आप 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 आपको मतलब काम का घंटा नौ घंटा करवाएगा, बारह घंटा, आप सैलरी सही समय पे नहीं देना, भेदभाव करना, मतलब हर चीज़ है। मतलब आप अगर इसको समझ सके मेरी बात को तो शायद समझ जाएंगे। आर्टिकल 23 यानी कि मानव के दुर्व्यापार यानी इसका खरीद बिक्री, इंसानों का खरीद बिक्री नहीं होगा और बलात् श्रम का प्रतिषेध, जबरदस्ती काम नहीं कराया जाएगा। तो ये बातें हैं, ध्यान रखिएगा 23 में, और ये अभी भी चल रहा है। इसमें मैं बहुत सारी बातें कर सकता हूं, अगर आप कमेंट करेंगे तो मैं आपको और भी बातें इसमें बताऊंगा। आर्टिकल 24 क्या कहता है, जैसा मैंने आपको कहा कि 14 साल से कम उम्र के बच्चे यानी कि बालकों को कारखानों में नियोजन से प्रतिषेध, उसको कारखानों में नियोजन नहीं किया जाएगा। अब यहाँ पे शब्द है कारखाना, ध्यान रखिएगा आपके जो संविधान है वहां पे कारखाना शब्द है, तो जरूरी नहीं कि हर कारखाना हो, दूसरे जगह काम पर लगाया जा सकता है। मतलब ये एक तरीके का इशारा है। क्या इशारा है कि कारखानों में नहीं, अलग काम करवाओ। लेकिन इसी समय में एक, एक अधिनियम बना हुआ है भारत में जो 14 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को किसी भी काम में नहीं लगाया जाएगा। लेकिन वहां पर भी एक लूप होल है। लूप होल क्या है कि अगर वो काम उसके मतलब माता पिता अपने घर का काम है तो उसमें वो कर सकता है। अब क्या है कि लोग काम पे लगा देते हैं और कोई अगर अधिकारी आता है कहता है कि ये मेरे चाचा हैं, ये मेरे गार्जियन है, ये मेरे पेरेंट है, तो काम खत्म। लेकिन आप जान रहे हैं कि इस 24 आर्टिकल 24 और बाल श्रम निषेध के कानून बनने के बाद भी आप चले जाइए पूरे भारत में घूम करके, बच्चे पता नहीं कहाँ कहाँ काम करते हैं, बहुत जगह काम करते हैं बच्चे, बहुत जगह काम करते हैं, ध्यान रखिएगा, <clears throat> ठीक है ना। तो आर्टिकल 24 आपको ये कहता है। चलिए आगे हम लोग बात करते हैं, आगे बात करते हैं 24 के बाद अब हम आ गए धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार के ऊपर में। Right to freedom of religion, धार्मिक स्वतंत्रता के अधिकार पे आर्टिकल आप देख लीजिए 25, 26, 27 और 28, ये चार आर्टिकल है, ध्यान में रखिएगा। और एक एक आर्टिकल की बात करेंगे, इस पे बहुत ज्यादा बात होता है। तो हम लोग बात कर रहे हैं धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। अब देखिए यहाँ पे 25, 26, 27, 28 ये राइट्स हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पे हम बात करते हैं, सबसे पहले ध्यान में रखिएगा क्या है 25। 25 क्या कहता है कि अंतःकरण की और धर्म के अबाध रूप से मान्य आचरण करने, प्रचार करने का अधिकार। यहाँ पे क्या कहता है, freedom of conscience, free profession, practice, prorogation of religion. यानी आप किसी भी धर्म के मानने वाले हैं, आप उसका प्रचार कर सकते हैं, उसका प्रसार कर सकते हैं, उसको मान सकते हैं, उसकी उपासना कर सकते हैं, सब कुछ कर सकते हैं। ध्यान दीजिएगा यहाँ पर जो प्रचार प्रसार की बात की गई है ना, ये आप कर सकते हैं, लेकिन प्रचार प्रसार में आप जबरदस्ती किसी को धर्म का जो होता है ना कि एक धर्म से दूसरे धर्म में कन्वर्ट करना, जबरदस्ती नहीं या लोभ के द्वारा नहीं करवा सकते हैं। बाकी अगर कोई आपके धार्मिक फिलॉसफी से, ध्यान रखिएगा मेरी बात को अच्छे तरीके से समझिएगा, अगर कोई आपके रिलीजियस फिलॉसफी से आकर्षित होकर के आपका धर्म को स्वीकार कर रहा है तो ये बहुत बढ़िया बात है और ये इसको गवर्नमेंट अलाउ करता है और इसको मना भी नहीं कर सकता है। आर्टिकल 25 के अंतर्गत आप जानते हैं कि प्रचार प्रसार कर सकता है और कोई भी धर्म को अपना सकता है, है ना। लेकिन अगर यही बात एक लिमिटेशन, यानी कि अगर आप लोभ दे करके अगर उसे आप कुछ मतलब समझ रहे हैं ना, गलत तरीके से अगर उसको कन्वर्ट कर रहे हैं तो ये गलत है। अब कुछ जगहों पे आप सुना जाता है कि एक बोरी चावल दे दिया, किसी बच्चे को स्वास्थ्य ठीक कर दिए, किसी को हॉस्पिटल में भर्ती करा दिए और अब कहता है कि हमारा धर्म अपना लो। अरे आपका धर्म अगर इतना ही मानवतावादी है, मेरी बात को बड़े गौर से समझना आप सब, ठीक है, आपका धर्म अगर इतना ही मानवतावादी है, अगर आपका रिलीजन इतना ही ज़्यादा मानव के बारे में सोचने वाला है, तो फिर ये लोभ क्यों कि तुम एक बोरी चावल ले लो या फिर आप आ, के बच्चे को हॉस्पिटल में हम भर्ती करा देंगे, स्कूल में नाम लिखा देंगे, आपको इतना पैसा देंगे, ये लोभ किस, आप मानव के रूप में सेवा कीजिए ना, आप मानव के रूप में सेवा, मानव के रूप में सेवा मतलब अगर उसके बच्चे का तबीयत खराब है उसको आप पैसे दे करके या डॉक्टर से दिखा करके उसको स्वस्थ कर दीजिए, ये मानवता है। चाहे वो किसी धर्म का हो, आप किसी धर्म को, उससे कोई मतलब नहीं है, ये मानवता है। लेकिन जब आप गलत तरीके से चीज़ों को प्रैक्टिस करना शुरू कर देते हैं तो फिर वहां पे गवर्नमेंट रोक लगा देती है, तो अब आप चिल्लाने लगते हैं। चिल्लाइए नहीं, ठीक है, आपको गवर्नमेंट ने छूट दिया है, आप अपने धर्म को मानिए, प्रचार भी कीजिए, और कोई अगर आपके धर्म में आना चाहता है तो उसको ले आइए, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आना चाहता है तब, यानी कि आपके फिलोसफी पे आ, वो क्या हो गया है, आपसे अट्रैक्ट हो गया है, ध्यान में रखिएगा। 26 क्या कहता है, धार्मिक कार्यों के प्रबंधन की स्वतंत्रता। आप आपको स्वतंत्रता है धार्मिक कार्यों के प्रबंधन का, जो मैं समझा रहा हूं सब एक तरीके के इंटर रिलेटेड है। आपको स्वतंत्रता है, आप अपने धार्मिक कार्यों का प्रबंधन कीजिए, बहुत स्वतंत्रता है, ठीक है। आप आप मठ बनाइए, मस्जिद बनाइए, आप मंदिर बनाइए, आप आप इंस्टीट्यूशन बनाइए, आप आप धार्मिक नाम पे जमीन खरीदिए, आप एसेट्स खरीद सकते हैं, उसको रेगुलेट कर सकते हैं, उसको चला सकते हैं, ये सब स्वतंत्रता है आपका, ये सब स्वतंत्रता है। लेकिन अब ये नहीं कि इससे भी फिर मतलब आगे अब जबरदस्ती किसी जमीन पे कब्जा कर लिए, है ना, जबरदस्ती कहीं पे आ, आ, कोई धार्मिक चीज बना दिए, तो ये गलत है, आर्टि ठीक है। लेकिन अगर आप आ, कानून के नज़र में अब जमीन परचेज किया, वहां पे आप कुछ चीज बना लिए हैं, तो वेल एंड गुड है, कोई मना नहीं करेगा आपको। आप आप जमीन परचेज किए, आप कोई एसेट ले लिए और अपना इंस्टीट्यूशन डाल दिए, श्री श्री या हब आ, बहुत सारे आ, लोग हैं हमारे देश में जो बहुत सारा काम कर रहे हैं उत्थान को लेकर के, अलग अलग समुदाय, मैं श्री श्री का नाम ले अलग अलग समुदाय की बात करें तो अलग अलग समुदाय के बहुत सारे लोग हैं जो उत्थान का काम कर रहे हैं, अपने धर्म के उत्थान की काम कर रहे हैं और उससे देश का भी उत्थान हो रहा है, तो ये एक्सेप्टेबल है और लोग उसको बड़े खुले हृदय से लेते हैं, उनको सम्मान बहुत ज़्यादा मिलता है, ईश्वर की तरह उनकी पूजा होती है। लेकिन अगर आप चीटिंग करेंगे, गलत तरीके से लेके चलेंगे, जैसा कि एक दो उदाहरण उसके भी है, मैं लेना नहीं चाहता हूँ, तो फिर वो गलत है, ठीक है। तो 25 26 ये जो है अपने धर्म को लेकर के पूरी आज़ादी आपको देता है। सत्ताईसवां क्या कहता है, ये स्टेट को कहता है कि किसी को भी आप धार्मिक आधार पे, मतलब राज्य के प्रजा के ऊपर धार्मिक आधार पे कर मत लगाइए दीजिएगा।
विशिष्ट धर्म के अभिवृद्धि के लिए करों के संदाय के बारे में स्वतंत्रता, मतलब आप कर मत इसलिए मत लगाइए कि किसी धर्म को आपको बढ़ाना है या किसी धर्म को बढ़ावा देने के लिए आप कोई आ, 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 मतलब है ना टैक्स वगैरह जैसे इम्पोज नहीं कीजिए। और आप जानते हैं कि हमारे देश में इस तरह का कोई टैक्सेशन नहीं है जो किसी धर्म को बढ़ावा देने के लिए इम्पोज किया गया है। हाँ, अब आप कह सकते हैं कि नहीं सर वहाँ जाते हैं तो वहाँ पे हमको इतना पैसा देना पड़ता है, तो वो वो लेवी होता है, वो टैक्स नहीं है, वो एक तरीके का शुल्क है, चुंगी है। वो उस जगह, जैसे मैं एग्जाम्पल देता हूँ, जैसे आप वैष्णो देवी जाते हैं, माता वैष्णो देवी के दरबार में जाते हैं आप, वहाँ पे माँ वैष्णो देवी का श्राइन है, तो वहाँ पे अगर आप कुछ पैसे देते हैं, सौ रुपये, पचास रुपये, पच्चीस रुपये, तो वो इसलिए दिया जाता है ताकि उस परिसर का और उस जगह का देख रेख हो सके, वहाँ पे जो छोटी मोटी टूट फूट होती है उसको बनाया जा सके, जो छोटी छोटी बातें होती है उसको उसको करने के लिए कुछ पैसे की ज़रूरत होती है, आप जानते हैं। तो वहाँ के रेगुलेशन को चलाने के लिए वो छोटी छोटी चीज़ों को ज़रूरत होती है, तो वो कर नहीं है, वो उससे लिया जाएगा या वो देते हैं जो वहाँ पे जाते हैं। हम हम अगर नहीं जाएंगे तो हम कहाँ देते हैं? मान के चलो हम नहीं जाएंगे अगर वैष्णो देवी कभी, हालांकि मैं गया हूँ एक आध बारी, लेकिन अगर नहीं जाएंगे या मेरे घर के लोग नहीं गए हैं तो उनसे नहीं लिया जाएगा। तो पॉइंट यहाँ पे कर का मतलब क्या होता है, सब पे लगा देना, और वो जो होता है वो आप जाते हैं तो वहाँ पे आप अपने स्वेच्छा से देते हैं, वो होता है। आप इस बात को समझते हैं। तो कोई सरकार कोई ऐसा टैक्स नहीं लगाया जाएगा जिससे किसी धर्म का अपलिफ्टमेंट हो, किसी धर्म का उत्थान हो, क्योंकि हमारा जो देश है, आपने प्रियम्बल में पढ़ा है, वो धर्म निरपेक्ष है, यानी कि उसको बोलते हैं हम लोग इंग्लिश में सेकुलर है। और इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब होता है कि देश का कोई धर्म नहीं है और देश सभी धर्मों का सम्मान करता है। मेरी बात समझिए, देश का कोई धर्म नहीं है और देश सभी धर्मों का सम्मान करता है। इसका मतलब यह है सेकुलरिज्म का, यानी कि धर्मनिरपेक्षता का। और अगर हम किसी विशेष धर्म की बढ़ावा देना शुरू हो जाए तो हमारा सेकुलर जो नेचर है उस पर सवाल खड़ा हो जाएगा। और अभी तक जहां मेरे नॉलेज है तो इस तरह का कोई घटना नहीं है। अब कुछ बच्चे जैसे कि अभी आ, सुप्रीम कोर्ट का एक आदेश आया था राम मंदिर को बनाने को लेकर के, वहाँ बनाया जा रहा है, तो लोग कह रहे हैं कि वहाँ पर गवर्नमेंट पैसा खर्चा हो रहा है। जहाँ तक मेरी नॉलेज है गवर्नमेंट वहाँ खर्चा नहीं हो कि खर्चा नहीं कर रही है, बल्कि जो चंदा वसूला जा रहा है और कहा जा रहा है कि आप एक, दो या दस रुपए ही चंदा दे, उससे ज़्यादा ना दे, क्योंकि अगर आप इतनी बड़ी आबादी है दो तीन रुपए भी देंगे तो वहाँ पे अच्छे तरीके से बन जाएगा। ठीक उसी तरीके से वहाँ पर मस्जिद बनाने का भी प्रावधान किया गया है। अकॉर्डिंग टू सुप्रीम कोर्ट की बात करें, अपने मन से कुछ नहीं, जो ज़मीन अलॉट किया गया कि आप वहाँ बना सकते हैं। तो लोग कह रहे हैं कि जैसे कह रहे हैं कि हाँ मस्जिद बनाएंगे, लेकिन कुछ जो से न्यूज़ वगैरह में आते हैं, जो बड़े लोग हैं, होशियार लोग हैं, कहते हैं कि नहीं वहाँ पर हम हॉस्पिटल बनाएंगे, हम हॉस्पिटल बना करके लोगों के लिए सेवा करेंगे। ये भी अच्छी चीज़ है। मैं कहता हूं कि आप कुछ भी करें उससे कोई मतलब नहीं है, लेकिन बस ये है कि राज्य किसी धर्म के अभिवृद्धि के लेकर के कोई विशेष काम ना करे, मैं ये कहना चाहता हूं। चलिए अट्ठाईस, अट्ठाईसवां क्या कहता है, कुछ शिक्षा संस्थानों में धार्मिक शिक्षा या धार्मिक उपासना में उपस्थित होने के बारे में स्वतंत्रता। यह क्या कहता है कि अगर कोई धार्मिक शिक्षा दिया जाए, पहले तो जो गवर्नमेंट के एजुकेशन सिस्टम है, जो गवर्नमेंट के एजुकेशन इंस्टीट्यूशन है, उसमें धार्मिक शिक्षा नहीं दी जाएगी। मतलब अगर किसी जगह पे आपको दिख रहा है कि वहाँ पे धार्मिक शिक्षा दिया जा रहा है तो वो या तो उस सिलेबस में एक आध अध्याय ऐसा जोड़ दिया गया होगा। जैसे कि मुझे याद आ रहा है कि जब मैं हम छठे सातवें क्लास में थे तो हमारे हिंदी के एक हिंदी में एक सब्जेक्ट था जिसमें हिंदी मतलब खंड बी, जिसमें रामायण को लेकर के रामायण के कुछ एक दो अध्याय को उसमें वर्णित किया गया था। एक दूसरा, जैसे कि अगर आप UPSC union public service commission करेंगे तो वहाँ पे आपको तुलसीदास जी और सुंदरकांड वहाँ पे है पढ़ना यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन में, अगर आप हिंदी सब्जेक्ट लेते हैं तो ठीक है, हिंदी सब्जेक्ट से अगर आप यूनियन पब्लिक, तो वहाँ पे तो उसको उस आधार पे नहीं जोड़ेंगे। मतलब गवर्नमेंट के इंस्टीट्यूशन में विशेष रूप से जो गवर्नमेंट का वहाँ पे किसी विशेष धर्म के अभिवृद्धि की बात नहीं की जाएगी, वहाँ पे सर्व धर्म समभाव की बात की जाएगी। वहाँ पे शिक्षा एक तरीके से, यानी कि जो गवर्नमेंट ने सिलेबस तय किया है उसके हिसाब से दिया जाएगा। ये तो पहले बात हो गई। दूसरी बात, अगर कहीं पे कुछ ऐसा आयोजन किया जा रहा है तो आप उसमें अनुपस्थित हो सकते हैं, इसकी पूरी राइट्स आपके पास में है, इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपने धार्मिक स्वतंत्रता की बात हो गई, right to freedom of religion 25, 26, 27, 28, यहाँ पे धार्मिक स्वतंत्रता की बात कर लिए। अब हम लोग आगे बात करते हैं सांस्कृतिक एवं शैक्षणिक अधिकार, कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट, जिसका आर्टिकल है आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30। इसका आर्टिकल है आर्टिकल 29 और आर्टिकल 30 है सांस्कृतिक एवं शैक्षणिक अधिकार। अब यहाँ पे आप देखिएगा कि यहाँ पे क्या क्या है, अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण, protection of interest of minority, 29-30 बहुत इंपॉर्टेंट है। हमारे देश में माइनॉरिटी कौन है? माइनॉरिटी तो हमारे देश में धर्म के आधार पे, यानी रिलीजन के आधार पे, भाषा के आधार पे माइनॉरिटी की बात की गई है, भाषा के आधार पे माइनॉरिटी की बात की गई है। तो माइनॉरिटी को यह कहता है कि आप अपने इंटरेस्ट को सुरक्षित कर सकते हैं। इंटरेस्ट को सुरक्षित करने का मतलब ये होता है कि मान के चलो मैं भाषा के एग्जांपल देता हूं, तब से धर्म धर्म तो कर ही रहे थे। अगर कोई विशेष भाषा आप जानते हैं और उस भाषा के बोलने वाले लोगों की संख्या, आप जानते हैं कि भारत में भाषा बहुत सारे हैं, उसके बोलने वाले लोगों की संख्या में कमी भी होती जा रही है, तो अगर उसके प्रोटेक्शन के लिए अगर कोई इंस्टीट्यूशन आप खोलना चाहते हैं तो आप खोलिए, उसके प्रोटेक्शन के लिए कोई स्पेशल काम आप करना चाहते हैं तो आप कर सकते हैं, ठीक है। उसी तरीके से कोई धर्म, जैसे कि हमारे यहाँ हिंदू मुस्लिम दो बड़े धार्मिक Community के लोग हैं, बाकी अलग Community के भी लोग, जैसे पारसी है हमारे यहाँ, उनकी संख्या जानते हैं बहुत कम है, सिख भी है उनकी भी संख्या कम है लेकिन पारसियों से ज़्यादा है, ईसाई है उनकी भी संख्या है लेकिन पारसियों से ज़्यादा ही है, पारसी हमारे यहाँ कम है, और भी लोग हैं जो हमारे यहाँ संख्या में कम है, बुद्धिस्ट है।
तो वो अपने धर्म को बढ़ावा देने के लिए काम कर सकते हैं और उनके हितों को, इंटरेस्ट की सुरक्षा कर सकते हैं। तो ये इनको राइट भी मिला है आर्टिकल 29 के तहत, यानी फंडामेंटल राइट में। आर्टिकल 30 क्या कहता है? शिक्षण संस्थाओं की स्थापना, प्रशासन करने का अल्पसंख्यक वर्गों का अधिकार। तो 29 और 30 अपने आप में इंटर रिलेटेड है, यानी कि आप शिक्षण संस्था स्थापना कर सकते हैं, आप उसको रेगुलेट भी कर सकते हैं। मतलब जैसे कि मान के चलो कि मेरा एक भाषा है, जो मेरी गांव की भाषा है वो बज्जिका है, मैथिली का बिल्कुल उपबोली है। जो मैथिली वाले लोग नहीं है वो समझेंगे कि मैं मैथिली ही बोल रहा हूँ, लेकिन मैं मैथिली नहीं बोलता हूँ, मैं बज्जिका बोलता हूँ। तो अगर बज्जिका बोलने वालों की संख्या कम है या बज्जिका भाषा को लेकर के हम कुछ करना चाहते हैं तो आप कीजिए, इंस्टीट्यूशन खोल सकते हैं, उसको प्रशासनिक व्यवस्था मतलब अपने रूप से प्रशासन कर सकते हैं, आपको राइट मिला हुआ है, ठीक है। तो मैंने बज्जिका समझा दिया, आप लोग अपने अपने तरीके से समझ लीजिए। धर्म को लेकर के भी वही बात है। और एक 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 उदाहरण मैं देना चाहूँगा, ठीक है, और ये उदाहरण आप सब यूट्यूब में मौजूद है, आप देख सकते हैं कि जिस समय ट्रिपल तलाक की बात हो रही थी और ट्रिपल तलाक को हटाने को लेकर के या फिर उसके ऊपर में कानून बनाने को लेकर के बहुत बात हो रही थी, इस्लाम धर्म से जुड़ा हुआ है, आप जानते हैं। तो उस समय जो ओवैसी हैं, आप जानते हैं, होशियार, बहुत होशियार है, मैं पर्सनली मानता हूं ऐसा कि वो होशियार बहुत है, बाकी जो भी चीज़ें हैं वो आपके ऊपर है, लेकिन होशियार बहुत है। तो उन्होंने एक बात कही थी संसद में जो मुझे याद है कि हमारा आर्टिकल 29 का क्या होगा, हमारा आर्टिकल 29 का क्या होगा। आर्टिकल 29 क्या कहता है? अल्पसंख्यक वर्गों के हितों का संरक्षण। और वो अल्पसंख्यक वर्ग में आते हैं, जानते हैं, उनके हितों का संरक्षण हमारा क्या होगा। उन्होंने क्या कहा, हमारा 29 का क्या होगा। तो उन्होंने अपने मौलिक अधिकार का बेस बनाकर के ये बात बोला था, इसलिए मैं उनको होशियार बोलता हूँ क्योंकि उनके पास नॉलेज है। लेकिन वहां पे एक बात और भी है, ठीक है, अगर आपके मौलिक अधिकार का क्या होगा, लेकिन जो कानून आ, मतलब चल रहा है, जितने भी पिछले सालों से चल रहा हो, हज़ार डेढ़ हज़ार सालों से या जितने भी सालों से चल रहा हो, मैं उसके ऊपर मैं खंडन नहीं कर रहा हूँ, लेकिन वहाँ पे एक और बात है, आर्टिकल 14 का क्या होगा, आर्टिकल 15 का क्या होगा, आर्टिकल 21 का क्या होगा, ये बात भी उनसे पूछना चाहिए। जब ओवैसी जी ने ये कहा कि हमारा 29 क्या होगा, तो हम कहते हैं आर्टिकल 14 का क्या होगा, समानता का अधिकार। आर्टिकल 15 का क्या होगा, लिंग के आधार पर, यानी कि स्त्री पुरुष के आधार पर भेदभाव का अधिकार। आर्टिकल 21 का क्या होगा, 21 का जीवन, सम्मान के साथ जीवन जीने का अधिकार, राइट टू लाइफ, जीवन का अधिकार, ये क्या होगा, तो ये भी पूछना चाहिए उनसे। मैं मैं पूछ रहा हूं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, मैं दो फंडामेंटल राइट ही पढ़ रहा हूं, फंडामेंटल राइट का एग्जाम्पल दे रहा हूं और फंडामेंटल राइट के एग्जाम्पल से ही बातों को अपना रख भी रहा हूं, 14, 15, 21, 19 के 29 के अगेंस्ट में जब ये बात कहे थे उन्होंने तब। चलो ठीक है, तो कल्चरल एंड एजुकेशनल राइट कहीं पे हम रोकते हैं।
उसके बाद हम लोग बात करते हैं the very famous most important article. Exam में क्वेश्चन बहुत बार पूछे यहाँ से, बहुत बार एग्जाम के क्वेश्चन को लेकर के मैं कभी कभी बात करता हूँ ना, तो 14 से 18 और 19, 21 ये इतना इंपॉर्टेंट है, इतने बार क्वेश्चन पूछते हैं जिसका कोई हिसाब नहीं है, ठीक है। तो उसको ध्यान रखिएगा, 19 21 को पढ़ लीजिएगा अच्छे से और 14 से 18 पूरा अच्छे से पढ़ लीजिएगा, उसके बाद आपका काम हो जाएगा, ठीक है। चलिए, संवैधानिक उपचारों का अधिकार आर्टिकल 32। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर यानी डॉक्टर साहब ने इसे भारत का संविधान का आत्मा कहा था और ये बात मैंने लिखा है, ठीक है। भारतीय संविधान का आत्मा आर्टिकल 32 क्या कहता है? कहता है प्रदत्त अधिकारों को प्रवर्तित कराने के लिए उपचार। हिंदी में बोल दिया, इंग्लिश में समझो, remedies for the enforcement of right. Right को इन्फॉर्मेंस इन्फॉर्मेंस सॉरी इन्फोर्समेंट में के लिए क्या उपचार है, क्या करेंगे अगर राइट का उल्लंघन हो रहा है, अगर अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है तो क्या करेंगे? तो आप क्या करेंगे अगर अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है तो क्या करेंगे? तो डॉक्टर साहब ने कहा, डॉक्टर साहब ने कहा कि ये भारतीय संविधान का आत्मा है और आप करेंगे क्या कि आप सीधे सीधे सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और वहां जा करके कहेंगे कि मेरे अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है और सुप्रीम कोर्ट आपके अधिकारों के संरक्षण के लिए रीट जारी करेगी। और रीट जो है वो हमारे यहाँ पांच प्रकार के हैं, उसके बारे में बात हम बाद में कर लेंगे। तो आर्टिकल 32 के तहत सुप्रीम कोर्ट जाएंगे और आप कहेंगे कि हमारे अधिकारों का उल्लंघन हो रहा है, वायलेशन ऑफ फंडामेंटल राइट हो रहा है। आप हाई कोर्ट भी जा सकते हैं, लेकिन हाई कोर्ट का आर्टिकल 226 है, मैंने दोनों बात लिख दिया, 226 है कहां पे, उच्च न्यायालय के लिए, और आर्टिकल 32 है यहाँ पे किसके लिए, उच्चतम न्यायालय के लिए। मैंने दोनों बातें लिख दिया है ना, अब मैं समझा रहा हूं। तो आप वहां जा सकते हैं। तो कभी भी आपका फंडामेंटल राइट का अगर उल्लंघन हो तो आर्टिकल फंडामेंटल राइट का उल्लंघन हो तो आर्टिकल 32 और 226 के तहत, आर्टिकल 32 के तहत उच्चतम न्यायालय यानी सुप्रीम कोर्ट, 226 के तहत हाई कोर्ट यानी कि उच्च न्यायालय आप जा सकते हैं। और आपके प्रोटेक्शन के लिए यानी कि आपके राइट के प्रोटेक्शन के लिए सुप्रीम कोर्ट या हाई कोर्ट रीट जारी करती है। अब अगर एग्जाम का क्वेश्चन यहां से पूछना शुरू करेंगे तो आप सबसे पहले भारतीय संविधान का आत्मा कौन से आर्टिकल को कहा गया है, आर्टिकल 32। ये बात किसने कहा है, डॉक्टर अंबेडकर साहब ने कहा है। रीट जारी करने का अधिकार किसको है, सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट को है। सुप्रीम कोर्ट को रीट जारी करने का अधिकार कौन से आर्टिकल के अंतर्गत है, 32 के अंतर्गत। हाई कोर्ट को रीट जारी करने का अधिकार कौन से आर्टिकल आर्टिकल के अंतर्गत है, 226 के अंतर्गत। रीट कितने प्रकार के होते हैं, पांच प्रकार के। रीट अभी बताएंगे हम बाद में, रीट पांच प्रकार के होते हैं, ठीक है। तो ये सारे पॉइंट हैं। अब आर्टिकल 32 में बात क्या है कि आपको जितना अधिकार मिला है, यानी कि जब से आप अधिकार पढ़ रहे हैं जितना आपको अधिकार मिला है, बात को समझिएगा, अगर उस अधिकारों का उल्लंघन होता है तो आप सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जा सकते हैं।
आप सुप्रीम कोर्ट हाई कोर्ट जा सकते हैं। ट्रिपल तलाक में लोग सुप्रीम कोर्ट गए थे, ये बात याद में रखिएगा, या फिर अभी भी मामला शायद सुप्रीम कोर्ट में चल रहा है, मैं आप हमें कम कंफर्म करेंगे। तो ध्यान रखिएगा इस बात को, आर्टिकल 32 बहुत इंपॉर्टेंट है, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। मैंने सारी बातें यहाँ पे कर लिया है और रीट भी यहाँ पे लिख दिया है, रीट्स जो कि बात यहाँ पे हमने किया। <clears throat> क्या लिखा मैंने कि Supreme Court right to issue writs for the protection of fundamental right, और ठीक उसी तरीके से high court for the protection of fundamental right. ये बात समझ में आ गया। चलिए आगे बढ़े, आगे बढ़ते हैं। अब आगे बात करते हैं तो 33, 34 और 35 है जो कि हमें बताना है, 33, 34 और 35। 33 क्या कहता है कि power of parliament to modify right confer to the part of their application to forces, यानी कि जो आ, क्या बोलते हैं बलों द्वारा, बलों का ये क्या है, आर्म्ड फोर्सेस की बात कर रहा है यहाँ पे, आर्म्ड फोर्सेस, आर्म्ड फोर्सेस के राइट में आ, को लेकर के संसद जो है ना कानून बना सकती है। और ये क्वेश्चन एग्जाम में आया है कि आर्म्ड फोर्सेस को राइट को कम या ज़्यादा करने के लिए संसद कानून बना सकती है, तो हाँ, जैसे कि सशस्त्र सम्मेलन का अधिकार, ये तो सशस्त्र सम्मेलन नहीं करना था आपको आर्टिकल 19 के तहत, लेकिन ये करते हैं ना सशस्त्र सम्मेलन, शस्त्र ही इनकी जीवन है तो करेंगे, तो वहां पे है। फिर दूसरा पॉइंट, और भी बहुत सारे राइट्स हैं इनके, और भी बहुत सारे राइट्स हैं। अगर आ, आ, जितने राइट हमें मिले हैं और इसके साथ अगर लागू कर दिया जाए तो पॉजिटिव और निगेटिव दोनों बातें इनके साथ लागू हो जाएगा और फिर चीज़ें गड़बड़ हो जाएंगी, तो इसलिए इनको रेगुलेट कर सकते हैं संसद आर्टिकल 33 के तहत, ठीक है ना, ध्यान में रखिएगा। चलिए, अगर किसी क्षेत्र में मार्शल लॉ लगा हुआ है, यहाँ पे लिखा हुआ है मार्शल लॉ, आप ध्यान में देख लीजिए मार्शल लॉ, अगर किसी क्षेत्र में मार्शल लॉ लगा हुआ है तो वहां पे किस प्रकार के अधिकार होंगे और किस तरीके से रेगुलेट होंगे, ये आर्टिकल 34 के अंतर्गत है। अगर कहीं पे मार्शल, जैसे कहीं पे मार्शल लॉ लग गया और वहां पे आप कहेंगे कि हमको अभिव्यक्ति की आज़ादी है, या फिर वहां पर आप ये कहेंगे कि हमको आ, मतलब और भी दूसरे तीसरे आज़ादी आप मांगना संघ मनाने का और जाने का और इस तरीके का आज़ादी है, मार्शल लॉ लग गया, आपको मना करा कि आप मत आइए और आप आ रहे हैं, तो भन से गोली निकलेगा और वहीं रह जाएंगे आप, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, जहां पे आपको मना किया है कि आपको नहीं जाइए तो नहीं जाइए, कब कहां से निकलेगा, कहां टपक के रह जाएंगे उसका कुछ पता नहीं है, क्योंकि उसने अगर मार्शल लॉ लगाया है, उसने अगर कोई मना कर रहा है तो उसको कुछ समझ के मना कर रहा है, ठीक है ना। उसी तरीके से आर्टिकल 35 क्या कहता है, legislative give effect the province to part, यानी इस भाग को उपबंधों को प्रभावित करने के लिए विधान। चलिए, ये बहुत इंपॉर्टेंट नहीं है। तो हम लोगों ने 12 से 35 पूरा फंडामेंटल राइट को देखा। उसके पहले हमने फंडामेंटल राइट के बारे में बहुत सारी बातें हम लोगों ने किया।
फंडामेंटल राइट के सेशन को हमने पूरा का पूरा कंपाइल किया, एक साथ हमने आपको बताया है। और फंडामेंटल राइट में एक चीज़ जो हमारा बच रहा है वो है रीट, जो कि हम अगले वीडियो में बात करेंगे रीट्स के बारे में, और हम आपको रीट पूरा अलग से बताएंगे, सबको एक साथ बता देंगे रीट्स को, ठीक है। तो इस वीडियो को हम यहाँ पर रोकते हैं। अगर आपको लगे कि ये वीडियो जो है ना लंबा हो रहा है तो पार्ट में आप देखिए, अच्छे से समझ के देखिए, एग्जाम का क्वेश्चन सॉल्व कीजिए और जो राइट्स मिला है उसको एंजॉय कीजिए, लिमिट में रह करके राइट को एंजॉय कीजिए, क्योंकि राइट्स एंजॉय करना बहुत ज़रूरी है। किसी के बहकावे में मत आइए, आपके संविधान ने आपको बहुत कुछ दिया है। Thank you.